नमस्कार आप सभी लोगों को, मैं उमेश पांडे आज आप सभी लोगों के सामने विद्या भारती संस्कृति शिक्षा संस्थान द्वारा संचालित अखिल भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा बोधमाला 6, जिसका संपूर्ण सार आप सभी लोगों के समक्ष लेकर आया हूं। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग इस पुस्तक के माध्यम से अपनी जो परीक्षा है बोधमाला 6 से संबंधित, उसे आप लोग ज़रूर उत्तीर्ण करोगे। तो आज इस पुस्तिका के माध्यम से मैं हर एक पॉइंट को आप लोगों को अच्छे से समझाता चल रहा हूं और आप, आप लोग अच्छे से कंठस्थ करते चलें, जिससे आप लोगों की संस्कृति ज्ञान परीक्षा उच्च अंकों से उत्तीर्ण हो सके। तो मुख्य प्रश्न आप सभी लोगों की पुस्तिका में इस प्रकार से दिया होगा। महान संगीतज्ञ पंडित रविशंकर 7 अप्रैल 1920 से 11 दिसंबर 2012 तक। महान संगीतज्ञ पंडित रविशंकर के बारे में, पंडित रविशंकर का पूरा नाम रविंद्र शंकर चौधरी था। उनका जन्म 7 अप्रैल 1920 को वाराणसी में तथा मृत्यु 11 दिसंबर 2012 को सैन डियागो कैलिफोर्निया, जो कि अमेरिका में है, वहां पर हुई थी। वे प्रसिद्ध सितार वादक, संगीतकार व नेशनल ऑर्केस्ट्रा ऑफ इंडिया के संस्थापक भी थे। उन्होंने संगीत व नृत्य की शिक्षा ली थी तथा अपने भाई प्रसिद्ध नर्तक पंडित उदय शंकर के नृत्य समूह के साथ भारत व यूरोप की यात्राएं की। 18 वर्ष की उम्र में नृत्य छोड़कर 7 साल तक उस्ताद अलाउद्दीन खां से सितार वादन की शिक्षा ली। 1948 से 1956 तक ऑल इंडिया रेडियो में संगीत निर्देशक की भूमिका भी निभाई। उसके बाद उन्होंने यूरोप व अमेरिका के प्रवास किए और शास्त्रीय संगीतकार के रूप में प्रसिद्ध हुए। उन्नीस सौ बासठ में उन्होंने किन्नर स्कूल ऑफ म्यूजिक बम्बई में तथा 1967 में लॉस एंजलिस में स्थापित किए। इन्होंने अमेरिकन वायलिन वादक यहूदी मैनुहिन तथा जॉर्ज हैरिसन के साथ तथा इन्होंने बीट म्यूजिकल ग्रुप के साथ अनेक संगीत प्रस्तुतियां देकर संसार भर में भारतीय संगीत की धूम मचाई। विशेषतः सितार व ऑर्केस्ट्रा के संयोजन को रागमाला 1981 में प्रस्तुत किया। वेस्ट मीट्स ईस्ट 1966 में मैनुहन के साथ प्रस्तुति के लिए इन्हें प्रख्यात मैत्री सम्मान भी दिया गया। अपनी बेटी अनुष्का शंकर के साथ फुल सर्किल की लाइव रिकॉर्डिंग कार्नेगी हॉल में 2001 में प्रस्तुति की। अपनी मृत्यु के 2 महीने पश्चात इन्हें चौथी बार Grammy award the living room part 1 से सम्मानित भी किया गया। उस समय इन्हें life achievement award, life time achievement award से भी सम्मानित किया गया। माई लाइफ माई म्यूजिक तथा रागमाला शीर्षक से इन्होंने 2 आत्मकथाएं भी लिखी। तो चलिए आइए शुरू करते हैं विद्या भारती संस्कृति शिक्षा संस्थान द्वारा संचालित अखिल भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा बोधमाला 6, जिसमें आप सभी लोगों के सामने कक्षा 6 के विद्यार्थियों के लिए अखिल भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा एवं बाल वर्ग के प्रश्न मंच हेतु पाठ्यपुस्तक जो बनाई गई है उसको आज मैं अच्छे से समझाने जा रहा हूँ। आप लोग अंत तक इस वीडियो को जरूर सुनें। विद्या भारती द्वारा जो निवेदन यहाँ पर किया गया है आप सभी लोगों से, उसको भी आप लोग जरूर समझें। विश्व के प्रायः सभी देशों में धर्म, संस्कृति एवं अपनी राष्ट्रीयता का ज्ञान छात्रों को कराना उनके शिक्षा कार्यक्रम का महत्वपूर्ण अंग है, परंतु दुर्भाग्यवश धर्मभूमि भारत में धर्म, संस्कृति की शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं है। पराधीनता के काल में हमारे धर्म एवं संस्कृति के प्रति अनास्था उत्पन्न करने के योजनाबद्ध प्रयास हुए हैं तथा इस पक्ष की ओर अपेक्षा, माफ कीजिएगा, इस पक्ष की ओर उपेक्षा की गई, परंतु स्वतंत्रता के पश्चात भी छात्रों में अपने धर्म एवं संस्कृति का गौरव भाव जागृत करने का प्रभावी प्रयत्न नहीं हुआ। राष्ट्र की वर्तमान दुरावस्था का यह भी एक कारण है। आज भारतीय शिक्षा प्रणाली में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने की चर्चा चल रही है। शिक्षा को मूल्य परक बनाने की आवश्यकता अनुभव की जा रही है। समाज को ज्ञान एवं विज्ञानमय बनाने का यत्न हो रहा है। इस दृष्टि से सर्वप्रथम हमें अपने छात्रों को भावनात्मक दृष्टि से शिक्षित करने की आवश्यकता है। अपने शाश्वत धर्म, संस्कृति, नीति एवं राष्ट्रीयता की शिक्षा को शिक्षा व्यवस्था में प्रमुख स्थान देने की आवश्यकता है। हमारे पूर्वजों ने ज्ञान विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में मानवता के विकास के लिए अद्वितीय योगदान किया है। यह जानकारी अपने छात्र छात्राओं को देते हुए उनमें गौरव भाव एवं आत्मविश्वास जागृत करने की आवश्यकता है। इस भावना के साथ इस पुस्तक श्रृंखला का सृजन किया गया है। पूर्ण विश्वास है कि देश के सभी विद्यालय इस योजना से अवश्य लाभान्वित होंगे। प्रस्तुत पुस्तिका में विभिन्न विषयों को संक्षिप्त रूप में दिया गया है। संस्कृति ज्ञान परीक्षा एवं प्रश्न मंच जैसे कार्यक्रमों के लिए तो यह पुस्तक माला उपयोगी है ही, परंतु आचार्य बंधुओं से निवेदन है कि वे इसके संदर्भ में, इसके संबंध में छात्रों को संदर्भ सहित विस्तार से भी बताएं, ताकि छात्रों में और गहन अध्ययन करने की प्रेरणा जग सके। सचिव, विद्या भारती संस्कृति शिक्षा संस्थान। प्रस्तावना। किसी भी राष्ट्र के सबसे बड़ी संपत्ति उनकी संस्कृति है। संस्कृति एक ऐसा परिवेश है जिसमें रहकर मनुष्य एक सामाजिक प्राणी बनता है और प्राकृतिक दशाओं को अपने अनुकूल बनाने की क्षमता प्राप्त करता है। संस्कृति का तात्पर्य केवल शिष्टाचार के ढंगों से नहीं, अपितु उस व्यवस्था से है जिसमें हम जीवन के प्रतिमानों, आचरण की विधियों, परंपराओं, विचारों, सामाजिक मूल्यों, धार्मिक विश्वासों और मानवीय क्रियाओं को सम्मिलित करते हैं। संस्कृति की अभिव्यक्ति साहित्य सृजन, ललित कलाओं, पर्वों, त्योहारों तथा उत्सवों के माध्यम से होती है। संसार के सभी विद्वानों ने स्वीकार किया है कि सबसे पुरानी संस्कृति भारतवर्ष की ही है। साथ ही हम यह भी कह सकते हैं कि भारतीय संस्कृति सबसे प्राचीन ही नहीं, सबसे श्रेष्ठ भी है। भारतीय संस्कृति में धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, पुरुषार्थ, चतुष्टय का समावेश है। इसमें भी धर्म की प्रमुखता है। व्यक्तिगत एवं आर्थिक उन्नति भी धर्माधारित हो या भारतीय संस्कृति में ही बतलाया गया है। परोपकार, पुण्याय, पापाय, परिपीडनय भारतीय संस्कृति के सार्वलौकिक कल्याण की वृत्ति को ही दर्शाता है। अर्थात व्यवस्थित सम्यकम पारिवारिक एवं सामाजिक जीवन की कला भारतीय संस्कृति का प्रकट स्वरूप है। व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र, विश्व, सृष्टि एवं परमेष्टि की सप्तपदी यात्रा से ही हम सभी दायित्वों का सम्यक निर्वहन करते हुए परम तत्व में एकाकार हो सकते हैं। इन सांस्कृतिक आदर्शों का बोध करा के इनको अगली पीढ़ी को हस्तांतरित करना यह हमारी शिक्षा का प्रयोजन है। तो आइए इसी प्रयोजन को आगे बढ़ाते हुए बोधमाला कक्षा छः के लिए जो पुस्तिका आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ, उसकी जो अनुक्रमणिका है उसको भी अच्छे से आप लोग समझें। तो क्या-क्या विषय हैं इसको भी जरूर जानें। मातृभूमि भारत, जिसमें आप सभी लोगों को हमारे प्रदेश मातृभूमि के संदर्भ में, मातृभूमि के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी, माथे पर तो भारत ही रहेगा, देशभक्ति गीत, आज़ाद ही रहेंगे, महापुरुषों की जन्मतिथियाँ इत्यादि भिन्न भिन्न जो यहाँ पर विषय हैं इसको मैं बता रहा हूँ, आप लोग इसको अच्छे से ज़रूर सीखते चलें। पाठ दो, जिसमें वसुधैव कुटुंबकम से संबंधित समस्त तत्वों पर प्रकाश डाला गया है, जिसमें ईश्वर दर्शन के रूप, परोपकार और सेवा भाव, भोजन मंत्र, प्रातः स्मरण, एकात्मता स्त्रोतम, नदी, पर्वत एवं प्राचीन पुरियाँ, सृष्टि में परस्पर पूरकता, धर्मपालक भक्त और संत हिंदू मान्यताओं के वैज्ञानिक आधार, विश्व को प्रभावित करने वाली महान विभूतियाँ, मत, पंथ इत्यादि के बारे में आप लोगों को सिखाया जाएगा।
पाठ तीन में संस्कारों की पावन परंपरा से संबंधित विभिन्न तत्वों पर प्रकाश डाला जाएगा, जिसमें सांस्कृतिक पर्व त्योहार, तीर्थ मंदिर, सदग्रंथ संतवाणी, शिष्टाचार, गुरु भक्तों की कथाएं, मित्र एवं भ्रातृ प्रेम, आदर्श बालक के गुण, सोलह संस्कार इत्यादि सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। पाठ चार, हमारा गौरवशाली इतिहास, जिसमें आप सभी लोगों को भारतीय कालगणना, स्वराज्य सूर्य, महाराणा प्रताप, रामायण की कथा, बाल क्रांतिकारी, वनवासी एवं जनजातीय समाज का योगदान इत्यादि निम्न बिंदुओं पर आप लोगों को काफ़ी बातें बताई जाएंगी। पाठ पाँच में भारतीय विज्ञान की उज्जवल परंपरा से संबंधित समस्त बिंदुओं पर प्रकाश डाला जाएगा, जिसमें मुख्य बिंदु इस प्रकार हैं। भारतीय वैज्ञानिक, पूर्व काल के भारतीय रसायनज्ञ और उनकी पुस्तकें, आयुर्वेद, पवित्र एवं औषधीय वनस्पति, प्रश्नोत्तर, वैज्ञानिक प्रेरक प्रसंग, अंतरिक्ष विज्ञान इत्यादि सभी बातें आप लोगों को बताई जाएंगी। पाठ छः में सामान्य ज्ञान संबंधित प्रश्न आप लोगों को बताए जाएंगे। पुरस्कार, खेल जगत, कुछ जानकारियाँ, कुछ विशेष जानकारियाँ, कुछ महत्वपूर्ण दिवस, भारतीय संविधान, विद्या भारती द्वारा निर्धारित पांच आधारभूत विषय एवं उनका उद्देश्य। पाठ सात, हमारे राष्ट्रनायक आचार्य श्री महाप्रज्ञ दादा साहब फाल्के, दत्तोपंत ठेंगड़ी, मधुना पंतलु, सत्यनारायण शास्त्री, विवेकानंद शिला स्मारक, राष्ट्रनायकों के विचार। प्रश्न पत्र का प्रारूप या स्वरूप किस प्रकार से होगा, इसकी भी चर्चा आज इसी वीडियो के माध्यम से मैं करूंगा आप सभी लोगों के सामने इस बोधमाला छः के द्वारा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मातृभूमि भारत। मातृभूमि भारत में जो बिंदु आप लोगों को बताए गए थे उन्हीं पर ही आज मैं चर्चा करूंगा इस पुस्तिका के माध्यम से, और आप सभी लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिसमें आप लोग अपनी परीक्षा को उच्च अंकों के साथ उत्तीर्ण कर सकें। तो आइए जानते हैं।
मातृभूमि भारत, प्रत्येक भारतीय को यह देश प्राणों से भी अधिक प्यारा है। इसका कण कण पवित्र है, तभी तो प्रत्येक भारतीय गाता है, कण कण में सोया शहीद, पत्थर पत्थर इतिहास है। इस भूमि के पग पर उत्सर्ग और शौर्य का इतिहास अंकित है। इसके स्वरूप का वर्णन वाणी व लेखनी द्वारा असंभव है। फिर भी माता के पुत्र होने के नाते हमें इसके भव्य दिव्य स्वरूप का अधिकाधिक ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। अपनी इस महिमामयी पवित्र मातृभूमि के भारतवर्ष, आर्यावर्त, भरतखंड, हिंदुस्तान आदि अनेक नाम हैं। अपनी मातृभूमि के प्रति कितनी श्रद्धा होती है वहाँ के रहने वालों में, क्यों ना हो, माँ के जीवन का ही अंश उसकी संतान है, तभी तो मातृभूमि के पुजारी गाते हैं।
सुंदर होंगे देश बहुत से, बहुत बड़ी है यह धरती, पर अपनी माँ तो अपनी है, अमित प्यार है जो करती। इच्छा है इस जन्मभूमि पर शत शत बार जन्म ले हम, शत शत बार इसकी सेवा में अपना जीवन दे दे हम। पूर्व काल में अपनी मातृभूमि की सीमाओं के अंतर्गत पूर्व में ब्रह्मदेश, पश्चिम में पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान उपगणस्थान, उत्तर में तिब्बत तथा दक्षिण में श्रीलंका आदि देश सम्मिलित थे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति के साथ साथ आधा पंजाब, सिंध एवं बलूचिस्तान तथा सीमा प्रांत पश्चिमी पाकिस्तान के रूप में और पूर्वी बंगाल, पूर्वी पाकिस्तान, बांग्लादेश के रूप में अलग कर दिए गए। चलिए बात करते हैं अपने प्रदेशों के बारे में, जिसमें आप लोगों को मैं सबसे पहले ओडिशा के बारे में बताने जा रहा हूँ। हमारा देश बहुत बड़ा है प्रशासन की दृष्टि से। इसमें 28 राज्य एवं 9 केंद्र शासित प्रदेशों की रचना की गई है। आइए हम ओडिशा और गुजरात राज्य की जानकारी प्राप्त करते हैं। ओडिशा भारत के पूर्वी तट पर स्थित है। ओडिशा को पूर्व काल में कलिंग, ओड्र और उत्कल तीन नामों से जाना जाता रहा है। सांस्कृतिक इतिहास की दृष्टि से इस राज्य की अति महत्ता है। देश के प्रसिद्ध चार धामों में से एक धाम जगन्नाथपुरी इसी प्रदेश में स्थित है, जिसमें बलराम, जगन्नाथ, भगवान श्री कृष्ण एवं सुभद्रा की भव्य काष्ठ की मूर्तियाँ प्रतिष्ठित हैं। आषाढ़ शुक्ल द्वितीया के दिन यहाँ दूर दूर से श्रद्धालु भक्त आते हैं और विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ रथ यात्रा में भाग लेते हैं। इसी प्रकार कोणार्क का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर भी इसी राज्य में है और इस राज्य की राजधानी भुवनेश्वर है। भुवनेश्वर के पास उदयगिरी और खंडगिरी नामक प्रसिद्ध गुफाएँ हैं। इस राज्य में जन्मे प्रसिद्ध कवि जयदेव ने संस्कृत में गीत गोविंदम नामक काव्य की रचना भी की थी, जिसके संस्कृत श्लोक जगन्नाथ मंदिर में संगीतबद्ध करके गाए जाते हैं। सभी संप्रदाय तथा जनजातियाँ समाज सद्भावना सहित ओडिशा में प्राचीन समय से रह रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं ओडिशा के संबंध में जानने योग्य कुछ अन्य बातें जो आपके प्रश्न पत्र में पूछी भी जा सकती हैं। उम्मीद करता हूं आप लोग इन सभी प्रश्नों के उत्तर को अच्छे से कंठस्थ करोगे और अपनी परीक्षाओं के लिए तैयार हो जाओगे। पहला, ओडिशा की राजधानी आप लोग जानते ही हैं, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। ओडिशा में पारादीप नाम का नाम का एक बड़ा बंदरगाह है। भारत के कच्चे लोहे के साधनों का एक तिहाई भाग इसी राज्य में स्थित है। ओडिशा की प्रमुख नदियां महानदी, वैतरणी और ब्राह्मणी नदी हैं।
संबलपुर नगर के निकट हीराकुंड बाँध महानदी पर बना हुआ है। ओडिशा का प्रसिद्ध नृत्य ओडिशी और यहाँ की प्रमुख भाषा ओडिया है। उड़ीसा में भारत की सबसे बड़ी लैगून झील चिल्का है। कटक उड़ीसा का सबसे बड़ा शहर है। यहीं चांदी के पतले तारों का काम तारकशी नाम से प्रसिद्ध है। ओडिया में गीत को चंपू कहते हैं। चलिए बात करते हैं अब अन्य प्रदेश जिसका नाम है गुजरात की। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित गुजरात प्रदेश प्राकृतिक संपदा से तो भरपूर है ही, साथ ही इसका सांस्कृतिक इतिहास भी बहुत समृद्ध है। भगवान श्री कृष्ण ने इसी प्रदेश को राज्य स्थापित करने के लिए चुना एवं सागर तट पर द्वारका को अपनी राजधानी बनाया। स्वामी दयानंद सरस्वती मूल शंकर, जिनका जन्म स्थान होने का गौरव भी इसी प्रदेश को है। महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर में हुआ। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल भी इसी राज्य के सपूत थे, जिन्होंने श्रद्धा के केंद्र सोमनाथ के मंदिर का स्वतंत्रता के बाद पुनर्निर्माण करवाने में महत्वपूर्ण योगदान भी दिया। सरदार पटेल की स्मृति में राष्ट्रीय एकता के प्रतीक रूप में उनकी विश्व की सबसे ऊँची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी स्थापित की गई है, जिसकी ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है। इस मूर्ति के निर्माण में भारत के प्रत्येक ग्राम से कृषि उपकरणों का लोहा एकत्र किया गया है। इसी प्रदेश में पालिताना नामक स्थान प्रसिद्ध जैन तीर्थ भी है, जहाँ आठ सौ तिरसठ मंदिर हैं। कच्छ धौलावीरा में पाँच हजार वर्ष पूर्व के व्यवस्थित नगरीय व्यवस्था के अवशेष अभी प्राप्त हुए हैं, जिससे स्पष्ट होता है कि गुजरात प्रदेश में भारत की सांस्कृतिक धरोहर शताब्दियों पूर्व विकसित हो चुकी थी, जो आज भी सुरक्षित है। गरबा इस राज्य का प्रमुख नृत्य है। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर नामक बहुउद्देशीय परि, बाँध परियोजनाएँ का निर्माण कार्य लगभग पूरा हो चुका है। राज्य के संबंध में जानने योग्य महत्वपूर्ण बातें आइए जानते हैं। गुजरात प्रदेश की राजधानी गुजराती है। गांधीनगर इसकी राजधानी है, जो साबरमती नदी के निकट स्थित है। कांडला उत्तर पश्चिमी भारत का मुख्य बंदरगाह है। कच्छ का रन मुख्यतः दलदल वाला क्षेत्र है। खंभात की खाड़ी के किनारे समुद्र जल से नमक तैयार किया जाता है। कर्णावती, अहमदाबाद तथा सूरत सूती कपड़े के उद्योग के लिए बहुत प्रसिद्ध है। अंकलेश्वर में खनिज खनिज तेल और पेट्रोलियम प्राप्त होता है।
महानदी पर बना कडाना बांध इस राज्य की बिजली एवं सिंचाई की आवश्यकताओं को पूरा करता है। चलिए बात करते हैं मातृभूमि के संदर्भ में, मातृभूमि के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारियां, जिसमें आप सभी लोगों को मैं बताने जा रहा हूं। नदियों की पवित्र जलधाराएं सदैव इस मातृभूमि को सिंचित करती रहती हैं। अब आपको बताना है विश्व में सबसे सघन बसा हुआ एवं विशाल नदियों का मैदान कौन सा है? तो विशाल नदियों का मैदान गंगा यमुना का मैदान है। उत्तर भारत की छह पवित्र नदियों के नाम बताइए। तो छह मुख्य नदियां उत्तर भारत की गंगा, यमुना, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, गोमती और सरयू हैं। दक्षिण भारत की छह पवित्र नदियां जिनका नाम है महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, तुंगभद्रा और ताम्रपर्णी। सूर्यपुत्री यमुना नदी को कहा जाता है। अब आपको बताना है किस सूर्यवंशी राजा के प्रयासों से भारत भूमि पर गंगा अवतरित हुई हैं, तो उनका नाम था भगीरथ। नारायण भगवान ने गंगोत्री से पवित्र जल लाकर किस कुंड का निर्माण किया था? तो उस कुंड का नाम था नारायण कुंड, जो कि गुजरात में है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, वहीं से है। आइए हम जानें हमारे पवित्र पर्वतों के नाम। पारियात्र किस पर्वत का संस्कृत नाम है? तो पारियात्र अरावली का संस्कृत नाम है। चंदन के सघन वन वाले पर्वत को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो उसका नाम है मलय पर्वत। बद्रीनाथ धाम में किन पांच शिलाओं को स्थापित किया गया है? आइए उन शिलाओं के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो नारद शिला, मार्कंडेय शिला, नरसिंह शिला, वराह शिला, गरुड़ शिला। नीलगिरी पर्वत कर्नाटक प्रदेश में है। सतपुड़ा की पहाड़ियों मध्य प्रदेश की शोभा बढ़ा रही हैं। भारत के मध्य में विंध्याचल पर्वत है। कितना विशाल है हिमालय पर्वत, इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम सागरमाथा और एवरेस्ट है, यह आप सभी को पता होना चाहिए। नर्मदा, सोनभद्र आदि पवित्र नदियां अमरकंटक पर्वत शिखर से निकलती हैं। आइए हम जानें अपने द्वादश ज्योतिर्लिंगों को भी। सोमनाथ गुजरात में है, मल्लिकार्जुन श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में है, महाकालेश्वर उज्जैन मध्य प्रदेश में है, परमेश्वर जो कि ओंकारेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है मध्य प्रदेश में ही स्थित है, केदारनाथ उत्तराखंड, भीमशंकर महाराष्ट्र, विश्वनाथ काशी उत्तर प्रदेश में है, त्र्यंबकेश्वर नासिक महाराष्ट्र में है, वैद्यनाथ झारखंड में है, नागेश्वर गुजरात में है, रामेश्वरम तमिलनाडु और घुष्मेश्वर घृष्णेश्वर महाराष्ट्र में स्थित है।
आइए बात करते हैं निम्नलिखित स्थान कहाँ पर स्थित है, ये भी आपको पता होना चाहिए। वैष्णो देवी जो कि जम्मू कश्मीर में है, वैशाली बिहार में है, तक्षशिला रावलपिंडी जो कि पाकिस्तान में है, कुंभानगर अफगानिस्तान में है, पंजा साहिब पाकिस्तान में है, लवपुर लाहौर जो कि पाकिस्तान में है। अपने देश की वर्तमान सीमाएं जो आपको पता होनी चाहिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए आप लोगों से पूछा जा सकता है। उत्तर में गगनचुंबी हिमालय पर्वत है, दक्षिण में हिंदू महासागर इसके चरण पखारता है, दक्षिण पूर्व में गंगा सागर एवं दक्षिण पश्चिम में सिंधु सागर है, पूर्व में ब्रह्मदेश या फिर म्यांमार इत्यादि, इन दोनों देशों को आप एक ही नाम से कह सकते हैं, ब्रह्मदेश या म्यांमार उपस्थित है। उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान देश हैं। अफगानिस्तान, बर्मा, तिब्बत के प्राचीन नाम हैं उपगण स्थान, ब्रह्मदेश और त्रिविष्टप। आइए माथे पर तो भारत ही रहेगा, इस पर भी जानकारी प्राप्त करते हैं। हमारे मन में सदैव अपने राष्ट्र का स्वाभिमान बना रहना चाहिए। स्वामी रामतीर्थ के जीवन का एक प्रसंग हमें यही प्रेरणा देता है। चलिए जानते हैं। अपने ढाई वर्ष के अमेरिकी प्रवास में स्वामी रामतीर्थ को भेंट स्वरूप जो प्रचुर धनराशि मिली थी, वह सब उन्होंने अन्य देशों के निर्धनों के लिए समर्पित कर दी। उनके पास रह गई केवल एक अमेरिकी पोशाक। स्वामी रामतीर्थ अमेरिका में वापस लौट आने के बाद एक दिन वह पोशाक पहनने लगे। कोट पैंट पहनने के बजाय उन्होंने कंधों से लटका लिए और अमेरिकी जूते पाँव में डालकर खड़े हो गए, किंतु कीमती टोपी की जगह उन्होंने अपना सादा साफा ही अपने सर पर बांधा। किसी ने उनसे पूछा, आपने इतना सुंदर हैट तो पहना ही नहीं? बड़ी मस्ती में उन्होंने जवाब दिया, राम के सिर माथे पर तो हमेशा भगवान भारत ही रहेगा, अलबत्ता अमेरिका पावों में पड़ा रह सकता है। इतना कहकर उन्होंने नीचे झुककर मातृभूमि की मिट्टी उठाई और माथे पर लगा ली। देशभक्ति गीत आइए गाकर सीखते हैं। मातृभूमि पितृभूमि धर्मभूमि महान, भरत भू महान है महान है महान। कैलाश काश्मीर जिसके फाल के मुकुटमणि है लोक में प्रसिद्ध जो अनूप रूप के धनी। है न विश्व में अन्य महान स्थान जिन समान, भारत भूमि पितृभूमि धर्म भूमि महान। जहाँ विशाल जानवी सरस्वती व गोमती, कौशिकी कावेरी सरयू ताप्ती इरावती, ब्रह्म सिंधु नर्मदा गोदावरी, महान भारत भूमि पितृभूमि धर्म भूमि महान। ये रुद्र ज्योतिर्लिंग जिसकी दिव्यता के दीप हैं, अनेक शक्तिपीठ जिसकी शक्ति के प्रतीक हैं। बद्री जगन्नाथ द्वारका रामेश जिसके धाम हैं, भारत भूमि पितृभूमि धर्म भूमि महान। यह तत्वदर्शियों महामनीषियों की है धरा, यहाँ निवास संत सिद्ध योगियों का है सदा। जन जन में वास कर रहे भगवान राम श्याम, भारत भूमि भरत भूमि मातृभूमि पितृभूमि धर्म भूमि महान।
सन्यासियों, भूपाल, चक्रवर्तियों की भूमि भू स्वधर्म ध्वज फहरा गए, जो विश्व भर में दूर दूर सुनो तो अतीत गा रहा विजय श्री के गान। भरत भूमि, धर्म भूमि, पितृभूमि, मातृभूमि, धर्मभूमि, महान भूमि इत्यादि भूमि को प्रणाम। पुत्र रूप हिंदू समाज, आइए जानकारी प्राप्त करते हैं।
The Bluetooth device is ready to pair.
तेजसाम नहीं वयः समीक्ष्यते तेजस्वरी व पराक्रमी महापुरुषों के जीवन में आयु का कोई महत्व नहीं। वीर प्रसूता भारत माँ की कोख से जन्मे असंख्य वीर पुत्रों ने स्वयं को इतिहास में अमर कर लिया। आइए उन वीरों एवं उनके कार्यों का स्मरण कर हम भी उन जैसा बनने का संकल्प लेते हैं। यत्र नार्यस्तु पूज्यते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ नारियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं। अपनी भारतीय परंपराओं में भक्त एवं कर्मयोगी नारियों को अधिक मान्यता दी गई है। भारतीय नारी में अतुलनीय शक्ति है। नीचे कुछ महान नारियों के कार्यों का वर्णन किया जा रहा है, जिनके कारण उन्होंने नारी की गरिमा को उज्ज्वलित किया है। तो चलिए आइए जानते हैं। यमराज, मेरा सुहाग लौटा दो। यमराज ने कहा, नहीं, कुछ और मांग लो। तो मेरे सास ससुर को नेत्र ज्योति प्रदान करो तथा मस्तु मेरे सास ससुर का राज्य वापस आ जाए। हाँ, यह हो जाएगा। अच्छा यमराज, एक वरदान और दीजिए। क्या? मैं निष्कलंक पुत्रवती हो जाऊं। यमराज ने बिना सोचे समझे कह दिया तथास्तु। ओ, बिना पति के पुत्र कैसे? अंत में यमराज ने उसके पति को जीवित कर दिया। इस प्रकार सावित्री ने अपनी सूझबूझ और धैर्य से अपने पति को जीवित करवा लिया। ये थी महान स्त्री सावित्री। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का चौदह वर्ष तक का वनवास के कठिन काल में साथ देने वाली महान पतिव्रता नारी सीता जी थी, जिन्होंने लव कुश जैसे वीर पुत्रों को जन्म दिया था। भामती वाचस्पति मिश्र की पत्नी थी। ग्रंथ प्रणयन के समय वह मिश्र जी की सेवा तत्लीनता से करती थी, परंतु वे स्वयं ग्रंथ रचना में इतने तल्लीन रहते थे कि नवविवाहित होने के पश्चात भी उसको बिल्कुल ही भूल गए। ग्रंथ समाप्ति पर भामती ने व्यंग से इसकी शिकायत की। वाचस्पति ने पूछा, तुम कौन हो? भामती ने उत्तर दिया, मैं आपकी सह धर्मचारिणी हूँ। वाचस्पति ने उनके समर्पण एवं सहयोग से प्रसन्न होकर इस शंकर भाष्य के विख्यात व्याख्या ग्रंथ का नाम भामती टीका रख दिया। यदि देश यदि यदि देश हित मरना पड़े मुझको सहस्त्रों बार भी, तो भी न मैं इस कष्ट को निज ध्यान में लाऊं कभी। हे ईश, भारतवर्ष में शत बार मेरा जन्म हो, कारण सदा ही मृत्यु का देशोपकार कारक कर्म हो। कोष्ठक में लिखे नामों से सही नाम पर आपको चिन्ह लगाना है और बताना है कि कौन सा उत्तर सही है।
देश का कार्य श्री राम जी का कार्य है। मेरी मातृभूमि की सेवा ही श्री कृष्ण की सेवा है। यह वाक्य मदन लाल ढींगरा के थे। चिंते चिंते दीवार गर्दन तक पहुँच गई। दोनों की आँखें मिली, मुस्कुराई, एकाटक एक दूसरे को देखते रह गईं। एकाएक बड़े भाई की आँखों से आँसू टपक पड़े। छोटे भाई जोरावर सिंह, राम सिंह, फतेह सिंह ने पूछा, भैया क्या मृत्यु से डर गए? नहीं भैया, हिंदू कभी मौत से डरता है क्या? बड़े भाई जोरावर सिंह, राम सिंह, फतेह सिंह ने उत्तर दिया, आँखें इसलिए भर आईं कि मैंने पहले जन्म लिया, परंतु धर्म पर बलिदान पहले तुम हो रहे हो। शत्रु से लड़ते हुए युद्ध के मैदान में गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों ने अपने प्राणों का बलिदान किया, जिनके नाम थे अजीत सिंह, जुझार सिंह, फतेह सिंह और जोरावर सिंह। तुम्हें धन मिलेगा, राज्य मिलेगा, पर किस लिए? केवल अपना धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल कर लो। नहीं, कभी नहीं। और अंत में उसे मिली मौत। बालक हकीकत राय, पृथ्वी सिंह। राधा, राजा दुष्यंत को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ कि वह बालक छोटी आयु में ही शेरनी के बच्चे से खेल रहा है, वो कोई और नहीं, भरत था। मदमस्त कुवलया पीड़ हाथी को अपने बाहुबल से जिसने परास्त किया था, उसका क्या नाम था? भरत, राम, कृष्ण या अभिमन्यु? तो सही उत्तर कृष्ण है। चक्रव्यूह से चिंतित युधिष्ठिर को जिसने चक्रव्यूह भेदन का बीड़ा उठाकर आश्चर्य में डाल दिया और चक्रव्यूह में तीर की भांति अकेला ही प्रवेश कर गया, उसका नाम अभिमन्यु था। आजाद ही रहेंगे। चंद्रशेखर को पकड़ने के लिए एक पुलिस वाला उनके पीछे भागा, पर वे पकड़े नहीं गए। लेकिन चंदन का टीका लगाने के कारण वे शीघ्र पहचान लिए गए। जब उन्हें न्यायाधीश के सामने पेश किया तो वह तो वहाँ उन्होंने अपना नाम आजाद बताया। पिता का नाम पूछे जाने पर कहा स्वतंत्र, तथा घर का पता पूछे जाने पर जेल खाना बताया। इस प्रकार के उत्तर सुनकर पंद्रह बेतों की सजा सुनाई गई। इसके बाद वे आजाद के नाम से प्रसिद्ध हुए। आजाद ने छोटी सी उम्र में ही प्रतिज्ञा की थी, दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आजाद ही रहे हैं और आजाद ही रहेंगे। आइए कुछ प्रश्नों के उत्तर और सीख लेते हैं। वंदे मातरम राष्ट्रगीत के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी हैं। वंदे मातरम राष्ट्रगीत किस पुस्तक में है? उस पुस्तक का नाम आनंद मठ है। भारतीय इतिहास के छह स्वर्णिम पृष्ठ पुस्तक के क्रांतिकारी लेखक, उनका नाम है वीर विनायक सावरकर। आयुर्विज्ञान के जन्मदाता धन्वंतरी हैं। परमाणु सिद्धांत के अविष्ट का आविष्कर्ता प्राचीन भारत के जो ऋषि हैं उनका नाम कणाद है। राजकुल में जन्म लेकर भी राजाधिकार से वंचित रहे, जिनके बुद्धि कौशल, ज्ञान नीति और सत्य वचनों से प्रभावित होकर श्री कृष्ण दुर्योधन के राजभोग छोड़कर इनके घर का साग खाकर संतुष्ट हुए। उनका नाम महात्मा विदुर था।
महापुरुषों की जन्मतिथियाँ। हम विद्यालय में महापुरुषों की जयंतियाँ मनाते हैं। इनमें कुछ की जन्मतिथियाँ हम यहाँ दे रहे हैं, इन्हें आप स्मरण अवश्य कीजिए। तो महापुरुष का नाम भगवान श्री राम, इनकी जन्मतिथि चैत्र शुक्ल नौ नवमी में इनकी जो है जन्मतिथि मनाई जाती है। भगवान महावीर चैत्र शुक्ल तेरह त्रयोदशी, भगवान बुद्ध वैशाख शुक्ल पंद्रह पूर्णिमा को मनाते हैं। वेदव्यास आषाढ़ शुक्ल पंद्रह पूर्णिमा को मनाते हैं। भगवान श्री कृष्ण भाद्रपद श्रावण कृष्ण अष्टमी में मनाते हैं। महर्षि अरविंद घोष श्रावण शुक्ल एकादशी विक्रम संवत उन्नीस सौ उनतीस में। गोस्वामी तुलसीदास श्रावण शुक्ल सात सप्तमी विक्रम संवत पंद्रह सौ चौवन। महर्षि वाल्मीकि आश्विन शुक्ल पंद्रह पूर्णिमा के दिन इनकी तिथि मनाई जाती है। गुरु नानक देव कार्तिक शुक्ल पंद्रह पूर्णिमा विक्रमी संवत पंद्रह सौ छब्बीस। स्वामी रामतीर्थ कार्तिक अमावस्या विक्रमी संवत उन्नीस सौ तीस। हरगोविंद सिंह पौष शुक्ल सप्तमी विक्रमी संवत सत्रह सौ तेईस। संत रविदास माघ पूर्णिमा विक्रमी संवत तेरह सौ अट्ठासी। तो इन तिथियों को आप लोग जरूर अवश्य याद करें। अब हम लोग बात करते हैं अपने अगले जो पाठ है जिसका नाम है वसुधैव कुटुंबकम। तो ये भावना हमारे मन में भी होनी चाहिए। सर्वशक्तिमान परम चेतन सत्ता ही ईश्वर है, वही सारे संसार में समाया हुआ है। उपनिषद में कहा गया है, ईशावास्यमिदं सर्व यत्किंच जगत्याम जगत, अर्थात इस संसार में जो जड़ है, चेतन है, उन सब में ईश्वर समाया हुआ है। भगवान श्री कृष्ण ने भी गीता में अर्जुन से कहा है, ईश्वरः सर्वभूतानां हृदयेशे अर्जुनम तिष्ठति, अर्थात हे अर्जुन, ईश्वर सभी प्राणियों में, सभी प्राणियों के हृदय में स्थित है। ईश्वर दर्शन के रूप हमारे ऋषि मुनियों, भक्तों, संतों और ज्ञानियों ने ईश्वर को जड़ और चेतन सभी से माना है, सभी में माना है। उन्होंने अपने ज्ञान और भक्ति सागर से, भक्ति सागर के स्तर पर उस परमात्मा के दर्शन भिन्न भिन्न रूपों में किए हैं। तभी तो कहा गया है कि प्रातः उठते ही अपने हाथ में ही ईश्वर के तीनों रूपों का दर्शन करें और ध्यान करें कि वह ईश्वर आपके या हमारे हाथ के अग्रभाग उंगलियों में लक्ष्मी के रूप में, मध्य भाग हथेली में सरस्वती के रूप में और हाथ के मूल अंतिम भाग में गोविंद के रूप में बसता है। और आपके विद्यालय में ये श्लोक जरूर गवाया जाता होगा। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदाय, प्रभाते कर दर्शनम। अनेक देवी देवताओं और अवतारों के रूप में हमने ईश्वर के दर्शन किए हैं और उनकी पूजा की है। इतना ही नहीं तो इस उस ईश्वर को अनेक नामों से पुकारा भी है, जैसे राम, कृष्ण, ब्रह्म, ब्रह्मा, शिव, इंद्र, यम और विष्णु नारायण, बुद्ध, महावीर इत्यादि अनेक नाम से हम लोग इनको पुकारते हैं।
सतगुरु अकाल पुरुष रूप के, पुरुष के रूप में उसी ईश्वर का वर्णन है, इसलिए ईश्वर के पूजन की विधियाँ भी अलग अलग हैं। दुर्गा, लक्ष्मी, पार्वती आदि को उसी ईश्वर की शक्ति मानकर पूजा करते हैं। पूजा और उपासना की ये सारी विधियाँ ईश्वर के दर्शन करने के मार्ग हैं। जैसे सारी नदियाँ विभिन्न मार्गों से चलकर अंत में सागर में ही पहुँचती हैं, वैसे ही पूजा की इन सारी विधियों से ईश्वर दर्शन ही मानव का अंतिम लक्ष्य है। महात्मा तुलसीदास जी ने रामचरित में, रामचरितमानस में कहा है, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन जैसी। रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए आप लोगों से पूछा जा सकता है परीक्षा में, तो इसको भी अच्छे से कंठस्थ कर लेते हैं, अच्छे से समझ लेते हैं। इस संसार में जो भी है वो जड़ चेतन है, उस सभी में ईश्वर समाया हुआ है, ये आप लोग पढ़ चुके हैं। हमारे ऋषि मुनि भक्त और संत और ज्ञानियों ने ईश्वर को जड़ और चेतन सभी में माना है। सतगुरु अकाल पुरुष के रूप में उसी ईश्वर के रूपों का वर्णन किया गया है। ईश्वर के पूजन की विधियाँ अलग-अलग हो सकती हैं। सभी विधियों से ईश्वर दर्शन ही मानव का लक्ष्य है। परोपकार और सेवा भाव। हम हिंदू उस राजा शिबी की हम हिंदू उस राजा शिबी को महान मानते हैं जिसने कबूतर की प्राण रक्षा के लिए अपने शरीर के मांस को काट काट कर तराजू पर चढ़ा दिया। उस रंतिदेव को स्मरण करते हैं जिसने 48 दिन भूखे रहने के बाद भी अपना भोजन भूखे को और पानी प्यासे को पिला दिया। उस राजा दिलीप के सामने नतमस्तक होते हैं जिसने नंदिनी गाय की रक्षा के लिए अपने शरीर को सिंह के लिए अर्पित कर दिया। हम दधीच ऋषि का योगदान यशोगान करते हैं क्योंकि उन्होंने देवों की रक्षा के लिए अपने शरीर को अस्थि वज्र बनाने के लिए दान कर दिया। भामाशाह ने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए, मातृभूमि की सेवा के लिए जीवन भर की सारी कमाई महाराणा प्रताप के चरणों में चढ़ा दी थी। परोपकार और सेवा भावना के ऐसे असंख्य उदाहरण हमारे समाज में भरे पड़े हैं। हिंदू जीवन में परोपकार और सेवा भाव को अत्यंत पवित्र कर्म माना गया है। जब व्यक्ति मैं और मेरे के तुच्छ भाव को छोड़कर इस सत्य को जान लेता है कि सारा समाज मेरा है, सब में एक ही पर परम सत्ता है, इसका दुख मेरा ही दुख है और इसके सुख में मेरा ही सुख है, तब वह सब में अपने को और अपने में सबको देखता है। ऐसा मन होने पर वह दीन दुखियों और अभावग्रस्तों की सहायता बिना किसी स्वार्थ के करता है। उसे स्वामी विवेकानंद और भगिनी निवेदिता का सेवा भाव याद आता है। वह नर सेवा को नारायण सेवा मानता है और ऐसा करने में उसे सच्चा सुख संतोष प्राप्त होता है और आनंद की प्राप्ति होती है।
तुलसीदास ने कहा है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिमाई। उन्होंने परोपकार को धर्म कहा है तथा अपने स्वार्थ के लिए किसी को कष्ट देना ही सबसे बड़ा पाप बताया है। महर्षि वेदव्यास ने भी इसी सत्य को इन शब्दों में कहा है, परोपकारः पुण्याय पापाय परपीड़नम, अर्थात परोपकार पुण्य है और दूसरे को सताना पाप है। चलिए कुछ प्रश्न उत्तर की बात कर लेते हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। राजा शिबी और रंतिदेव किस गुण के कारण स्मरणीय हैं? तो वो गुण है परोपकार का। राजा दिलीप ने किसकी रक्षा के लिए अपने शरीर को या अपने शरीर को सिंह को अर्पित कर दिया था? वो थी नंदिनी गाय। हम महर्षि दधीचि का स्मरण क्यों करते हैं? देव रक्षा के लिए इन्होंने अपनी अस्थियाँ दान कर दी थीं। भामाशाह ने मातृभूमि की सेवा के लिए क्या किया था? तो इन्होंने मातृभूमि की सेवा के लिए अपने जीवन की सारी कमाई महाराणा प्रताप के चरणों में अर्पित कर दी थी। परोपकार और सेवा को हिंदू जीवन में कैसा माना गया है? तो इन सभी को अत्यंत पवित्र कर्म की उपाधि दी गई है। मैं और मेरे के तुच्छ भाव को त्यागने पर कौन सा सत्य प्रकट हो जाता है? तो सारा समाज मेरा है और सभी समाज के दुख मेरे दुख हैं और सभी समाज के दुखों को मैं अपने दुख मानता हूँ। इस तरह से सारा समाज मेरा है। निस्वार्थ सेवा करने वाले कौन-कौन याद आते हैं? तो उनमें स्वामी विवेकानंद और निवेदिता का नाम सर्वोपरि है। नर सेवा को नारायण सेवा मानने पर क्या मिलता है? तो नर सेवा को जब हम लोग नारायण सेवा मान लेते हैं तो हमें सच्चा सुख, संतोष और आनंद की प्राप्ति होती है। संत तुलसीदास ने परहित को क्या माना है? तो परहित सरस धर्म नहीं भाई, तो क्या माना है? धर्म माना है। अभी आप लोगों ने इस श्लोक का या फिर इस पंक्ति को देखा भी था, याद कीजिए। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिमाई। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। चलिए बात कर लेते हैं अपने अगली पंक्ति की ओर चलते हैं। भोजन मंत्र को देखते हैं। शुद्ध और स्वच्छ स्थान पर आसन, चटाई, वस्त्र बिछाकर, हाथ पैर धोकर, कुल्ला करके सुखासन में बैठकर शांत चित्त और प्रसन्न मन से भोजन करना चाहिए। साथ में जल अवश्य लेकर बैठे। भोजन करने से पूर्व समवेत स्वर में यह मंत्र अवश्य बोले। ब्रह्मार्पणम ब्रह्म हर्वेनो ब्रह्माहुतम ब्रह्म तेन गंतव्यम ब्रह्म कर्म समाधिना। ये श्लोक गीता का जो चौथा श्लोक नंबर चौबीस, ये आपकी जो है विद्यालय में भी होता होगा। उम्मीद करता हूँ हो सकता है आपके विद्यालय में जो है इसी के आगे का जो पंक्ति है वो आपके विद्यालय में होती होगी। सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीरम करियावहे तेजस्विनावधीतमस्तु मा विदिशावहे। ओम शांति शांति शांति। इसी तरह का श्लोक आपके विद्यालय में रखा गया, क्योंकि ये श्लोक करने के बाद यज्ञ में आहुति देने के साधन शुचि, स्रुवा, हाथ की मृगी, हंस, व्याघ्र आदि मुद्राएं अर्पण भी ब्रह्म है। हवन करने का पदार्थ हवि भी ब्रह्म है। ब्रह्म रूप अग्नि में ब्रह्म स्वरूप होम कर्ता द्वारा जो हवन किया गया है वह भी ब्रह्म है। अतः ब्रह्मरूप कर्म में समाधिस्थ पुरुष के द्वारा जो प्राप्त होने योग्य है वह ब्रह्म ही है। ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। कठोपनिषद का यह शांति मंत्र आपके विद्यालय में भी होता होगा। अर्थ है, प्रभु हम दोनों गुरु और शिष्य की एक साथ रक्षा करो, हम मिलकर खाएं, देश में कोई भूखा ना रहे, हम साथ साथ मिलकर शौर्य प्रकट करें, राष्ट्र की रक्षा में पराक्रम प्रकट करें, हम तेजस्विता को धारण करें, हमारे देश संगठन रूपी तपस्या से उज्जवल एवं प्रदीप्त बने, हम विद्वान एवं अध्ययनशील हों, परस्पर द्वेष न करें, राष्ट्र में शांति बनी रहे। ओम शांति शांति शांति। प्रातः स्मरण में आप लोगों के विद्यालय में इस तरह की जो है श्लोक अवश्य बोले जाते होंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोग भी सभी लोगों को यह कंठस्थ भी होंगे और इसका अर्थ मैं बताता चल रहा हूँ। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदा प्रभाते कर दर्शनम। अर्थात हाथ के अग्रभाग में लक्ष्मी, मध्य भाग में सरस्वती तथा हाथ के मूल भाग में भगवान नारायण निवास करते हैं। अतः प्रातःकाल अपने हाथों का दर्शन करते हुए अपने दिन को शुभ बनाएं। अगली जो पंक्ति है, अगला श्लोक जो है, समुद्र वसने देवी पर्वत स्तन मंडले विष्णु पत्नी नमस्तुभ्यम पादस्पर्शम क्षमस्व में। अर्थात हमारी मातृभूमि देवी लक्ष्मी माँ का ही रूप है, जिसकी रक्षा स्वयं विष्णु भगवान करते हैं। इस देवी ने समुद्र को वस्त्र रूप में धारण कर रखा है तथा पर्वतों को या पर्वतों का मंडल ही पयोधर है, जिनसे रसधारा नदियों के क्षीर जल से हम पुत्रों का जीवन मिलता है। हे माता, हम तेरे शरीर को अपने पदों अर्थात पैरों से स्पर्श करना होगा, अतः पुत्र मानकर हमें क्षमा करें। अगली जो पंक्तियां हैं, अगले जो श्लोक हैं, इसको भी समझ लेते हैं। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमिस्तो बुधश्च गुरुर्श शुक्र शनि राहु केत्वा कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम। अर्थात ब्रह्मा, विष्णु, शिव, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु सब मेरे प्रभात को मंगलमय करें। सनंत कुमारः सनकः सनंदः सनातनो अप्यासुरी पिंगलौ च।
सप्तस्वरा सप्त सप्तरस्तालानि कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम। सनत कुमार, सनक, सनंदन, सनातन, आसुरी और पिंगल तथा सात स्वर, सात रसातल सब मेरे प्रभात का मंगलमय करे।
सप्तकुलाचलाश्च सप्तर्षयो द्वीपवनानि सप्त भूराधिकृत्वा भुवनानि सप्त कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम। सात समुद्र, सात पर्वत कुल, महेंद्र, मलय, सह्याद्रि, शक्तिमान, ऋक्षवान, विंध्य, पारियात्र, सप्तऋषि, सप्तद्वीप, जम्बू, प्लक्ष, शालमय, कुश, कौंच, शाक, पुष्कर तथा सात वन, दंडकारण्य, खंडारण्य, चंपकारण्य, वेदारण्य, नैमिषारण्य, ब्रह्मारण्य और धर्मारण्य सब मेरे प्रभात को मंगलमय करें। चलिए बात करते हैं छठे श्लोक की। पृथ्वी सगंधा सरस्ता स्थापा स्पर्शे च वायुर्ज्वलनं च तेजः नभाशब्दं महता सहैव कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम। अर्थात गंध गुण से युक्त पृथ्वी, रस गुण से युक्त जल, स्पर्श गुण से युक्त वायु, ज्वलन गुण से युक्त अग्नि तथा शब्द गुण से युक्त आकाश आदि पंचभूत और महत समष्टि बुद्धि सहित मेरे प्रभात को मंगलमय करें। अंतिम श्लोक प्रातः स्मरणे तदयो विदित्वा आदरतः पठेत स सम्यक धर्मनिष्ठः स्यात् संस्मृता अखंड भारतः। अर्थात इस प्रातः स्मरण का भली प्रकार से ज्ञान करके इसे आदर पूर्वक पढ़ना चाहिए। ठीक ठीक धर्म में निष्ठा रखकर अखंड भारत का स्मरण करना चाहिए। चलिए अब अपने अगले पाठ की तरफ चलते हैं जिसका नाम है एकात्मता स्तोत्रम।
एकात्मता स्त्रोतम। आप एकात्मता स्त्रोत का पाठ तो करते ही होंगे। इस स्त्रोत में आई हुई पवित्र नदियों, पर्वतों एवं पुरियों से संबंधित श्लोक अर्थ सहित लिखे गए हैं। चलिए आइए उनका भी स्मरण कर लेते हैं। तो पहला जो श्लोक है, गंगा सरस्वती सिंधु ब्रह्मपुत्र गंडकी कावेरी यमुना रेवा कृष्णा गोदा महानदी। अर्थात गंगा सरस्वती सिंधु ब्रह्मपुत्र गंडकी कावेरी यमुना रेवा नर्मदा कृष्णा गोदावरी तथा महानदी प्रमुख नदियां ध्यान करने योग्य हैं। अगला जो श्लोक है, महेंद्रो मलयः सह्यो देवतात्मा हिमालयः ध्येयो रैवतो को विंध्यो गिरिश्चरा वलिस्तथा। अर्थात महेंद्र जो कि उड़ीसा में है, मलयगिरी दक्षिणी कर्नाटक तथा तमिलनाडु में, सह्याद्रि महाराष्ट्र, देवात्मता हिमालय भारत के उत्तर में, रैवतक कठियावाड़ के, के गिरनार नाम से संबंधित है, विंध्याचल मध्य प्रदेश तथा अरावली राजस्थान पर्वत ध्यान करने योग्य है।
अयोध्या, मथुरा, माया काशी, कांची, अवंतिका, वैशाली, द्वारिका, ध्येयापुरी, तक्षशिला, गया, अर्थात अयोध्या, मथुरा, माया, हरिद्वार, काशी, कांची, अवंतिका जो कि उज्जैन कहलाता है, द्वारका, वैशाली, जगन्नाथपुरी, तक्षशिला तथा गया नाम नामक पवित्र पुरियाँ आदि पवित्र स्थल ध्यान करने योग्य हैं। चलिए कुछ प्रश्न है यहाँ पर, कुछ महत्वपूर्ण, इसको भी देख लेते हैं। निम्नलिखित पर्वत किस किस प्रांत में है? तो महेंद्रगिरी, मलय, सह्याद्री, रैवतक, अरावली, उत्कल उड़ीसा में है, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, गुजरात में या फिर राजस्थान में। तो यहाँ पर जो चीज़ें बताई गई उसको अच्छे से आप लोग कंठस्थ अवश्य करें। तो कहने का जो तात्पर्य है, ब्रह्म, जो ब्रह्मा के मानस पुत्रों के जो नाम हैं आप लोगों को याद होने चाहिए। सनत कुमार, सनक, सनंदन, सनातन, तो ये ब्रह्मा के मानस पुत्र हैं। सात रसातलों के नाम जो आप लोगों को याद होने चाहिए, उनमें अतल है, वितल है, सुतल है, तलातल है, महातल है, रसातल है तथा पाताल है। सप्त सिंधु, सात समुद्र कौन कौन से हैं, इनको भी आप लोगों को कंठस्थ करना अनिवार्य है, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आपस में आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। लवण सागर, इक्षु सागर, आज सागर, दक्ष सागर, क्षीर सागर, स्वादुजल सागर, मधुसागर। निम्नलिखित सातों मोक्षदायिनी पुरियाँ क्यों प्रसिद्ध हैं? तो ये जो पुरियाँ हैं इनके नाम पहले देख लेते हैं। अयोध्या है, मथुरा है, माया है, काशी है, कांची, अवंतिका और द्वारावती है। तो इनके बारे में देख लेते हैं। अयोध्या जो कि भगवान श्री राम की जन्मस्थली है, मथुरा भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली है। यहाँ ब्रह्मकुंड में स्नान कर राजा भरतहरि में अमृतत्व प्राप्त किया था। तीसरा जो माया है हरिद्वार में, यहाँ प्रति बारहवें वर्ष कुंभ का मेला लगता है। काशी जो कि भगवान विश्वनाथ, अन्नपूर्णा, काल भैरव, संकट मोचन हनुमान मंदिर है। जैनों के साथ में तीर्थंकर जो थे एवं तेईसवें तीर्थंकर जो थे इनकी जन्मस्थली यहीं पर है। यहाँ के गंगा घाट भी प्रसिद्ध हैं। कांची या मोक्षपुरी दक्षिण भारत में है तथा दक्षिण का जो काशी, दक्षिण की काशी भी मानी जाती है। अवंतिका उज्जैनी भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से महाकाल नामक ज्योतिर्लिंग का स्थान यहीं पर है एवं महाप्रतापी राजा विक्रमादित्य की राजधानी भी यही रही है। द्वारावती अर्थात द्वारका श्री कृष्ण के राज्य की राजधानी, यहाँ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित शारदा पीठ एवं चार धामों में इसकी गणना है। उक्त सातों पुरियाँ मोक्षदायिनी कहलाती हैं। निम्नलिखित संकेतों की सहायता से संबंधित प्राचीन नगरों के नाम आप लोगों को याद करने हैं, समझने हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं। गंगा यमुना के संगम पर स्थित जो राज्य स्थित जो क्षेत्र है उसका नाम है प्रयागराज। बिहार प्रांत में गंगा और शोणभद्र नदियों के तट पर स्थित ऐतिहासिक नगर जो है उसका नाम है पाटलिपुत्र, जिसका वर्तमान नाम पटना है। कर्नाटक में प्रसिद्ध हिंदू साम्राज्य की जो राजधानी है उसका नाम है विजयनगर। ओडिशा में प्रसिद्ध तीर्थ एवं चार धामों में से एक जो राज्य है, सॉरी, एक जो क्षेत्र है उसका नाम है जगन्नाथपुरी। पांडवों की राजधानी इंद्रप्रस्थ कहलाती है। बिहार में फल्गु नदी के तट पर स्थित प्रसिद्ध तीर्थ जो गया कहलाता है।
बात करते हैं सृष्टि में परस्पर पूरकता के बारे में। इस सृष्टि की संरचना या फिर रचना परम चेतन तत्व ब्रह्म से ही हुई है। इसका इसका जो, इसलिए इसका जो जड़ है, चेतन है, उसी में मिलने के लिए वैसे ही प्रयत्नशील रहते हैं, जैसे सागर में भाप बनकर उठी बूंद अंत में उसी सागर में जाकर मिलने के लिए प्रयत्नशील रहती है। बिल्कुल उसी तरह महर्षि अरविंद ने कहा है, जड़त्व में प्राण और प्राण में जीव तथा जीव में मानस का अवतरण घटना मात्र नहीं है, बल्कि उसके पीछे दैवी प्रकृति का एक सुनियोजित उद्देश्य है और वह है सच्चिदानंद ब्रह्म की ओर आरोहण। अर्थात इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए ही सृष्टि का कण कण एक दूसरे का पूरक बनकर व्यवहार कर रहा है, इसलिए प्रकृति, व्यक्ति व समाज में परस्पर सहयोग होता है। किसी भी जीव जन्म लेते ही अपना विकास स्वयं नहीं कर सकता, वरन उसे अपनी जाति के प्राणियों से सहयोग लेकर अपना विकास करना होता है। व्यक्ति और समाज का जीवन तो परस्पर पूरक ही है। व्यक्ति को अपने शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक विकास के लिए समाज के अन्य लोगों से सहायता लेनी पड़ती है, अर्थात सहयोग लेना पड़ता है। हाँ, शैशवावस्था में उसका लालन पालन पोषण समाज का अंग परिवार करता है। प्रकृति की ओर जरा देखें तो दिखाई पड़ता है कि समस्त प्राणियों के लिए आवश्यक प्राणवायु वनस्पतियों द्वारा ही प्राप्त होती है। वनस्पतियाँ जो होती हैं उनको स्वजन स्वजीवन के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड मनुष्य एवं प्राण अन्य प्राणियों द्वारा दी जाती है। इस प्रकार सृष्टि में सभी का जीवन एक दूसरे का पूरक है। गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने बताया है, ब्रह्मा जी ने यज्ञ द्वारा प्रजा की वृद्धि और इच्छाओं की पूर्ति के लिए कहा है, इस यज्ञ द्वारा तुम देवताओं की उन्नति करो और वे देवता तुम लोगों की उन्नति करेंगे। इसीलिए हमारे यहाँ यज्ञ का महत्व सबसे बढ़कर है। चूहे, मेढक और सर्प जमीन को कृषि के लिए उपजाऊ बनाते हैं। गाय भैंस का गोबर हमारी कृषि और ईंधन के काम आता है, तो मानव मल भी कृषि के काम आता है और इस प्रकार दोनों के द्वारा पर्यावरण शुद्ध भी होता है। अतः सृष्टि में परस्परता, जो परस्पर पूरकता का भाव ही आता है, दिखाई पड़ता है। चलिए रिक्त स्थानों की पूर्ति भी समझ लेते हैं। जड़ तत्व में प्राण और प्राण में जीव तथा जीव में मानस का अवतरण घटना मात्र नहीं है। सृष्टि का कण कण एक दूसरे का पूरक बनकर व्यवहार कर रहा है। प्राणियों के लिए आवश्यक प्राण वायु वनस्पतियों द्वारा प्राप्त होती है। वनस्पतियों को स्वजीवन के लिए आवश्यक कार्बन डाइऑक्साइड मनुष्य एवं प्राणियों द्वारा ही दी जाती है। प्रश्न उत्तर की बात करते हैं। ब्रह्मा जी ने यज्ञ द्वारा क्या करने को कहा है? तो यज्ञ द्वारा प्रजा और देवताओं की उन्नति करने के लिए कहा गया है। सृष्टि में परस्पर कौन सा भाव विद्यमान है? तो पूरकता का भाव विद्यमान है, जिसके बारे में आप लोग पढ़ रहे हैं। इस सृष्टि की रचना किसके द्वारा हुई है? तो परम चेतन तत्व ब्रह्म के द्वारा या ब्रह्मा के द्वारा हुई है। बात करते हैं धर्मपालक, भक्त और संत के बारे में। सदैव अहिंसा व्रत का पालन करने वाले कुछ संत और महापुरुषों के नाम आप लोगों को याद होने चाहिए, जिनमें भगवान बुद्ध, भगवान महावीर, शिवी, महात्मा गांधी
हैं। अहिंसा का क्या अर्थ है? मन, वचन और कर्म से किसी भी जीव या प्राणी को न तो शारीरिक कष्ट देना और न उसे मानसिक क्लेश पहुंचाना, ये अहिंसा का एक उद्देश्य होता है, वो एक अर्थ होता है। सत्य पालन से क्या आप समझते हैं? तो परमात्मा, जीवात्मा और प्रकृति के संबंध में सही जानकारी प्राप्त करके जीवन को शुद्ध बनाए रखने रखने के लिए प्राणी मात्र के हित में सत्य का व्यवहार करना ही सत्य पालन है। सत्य पालन की दृष्टि से महापुरुषों के नाम आप लोगों को याद होने चाहिए। तो एक महापुरुष जिनका नाम आप लोगों को हमेशा याद रहे, राजा हरिश्चंद्र, युधिष्ठिर और महात्मा गांधी। अस्तेय का अर्थ क्या है ये आपको पता होना चाहिए। धर्म का पालन करते हुए अपने परिश्रम से अर्जित वस्तु को प्रयोग में लाना तथा अपने आसपास न होने पर कभी उसके लिए चोरी न करना, ये अस्तेय कहलाता है। अस्तेय पालन में किन संतों और महापुरुषों की प्रसिद्धि हुई है? तो उपमन्यु, आचार्य चाणक्य, संत विनोबा भावे इत्यादि की प्रसिद्धि प्राप्त है। ब्रह्मचर्य पालन से आप क्या समझते हैं? तो इंद्रियों के सुख की झूठी कामना के पीछे न दौड़ना तथा विशेष रूप से मन और काम भाव के झूठे बहकावे में न आना, प्राण शक्ति के संचय के और आत्मिक विकास के मार्ग पर बढ़ते जाना ही ब्रह्मचर्य का पालन है। ब्रह्मचर्य पालन के क्षेत्र में किस किस के नाम प्रसिद्ध हैं? तो उनके नाम है वीर हनुमान, भीष्म पितामह, सुखदेव ऋषि, महर्षि दयानंद और लक्ष्मण। अपरिग्रह किसे कहते हैं? तो परिग्रह का अर्थ आप लोग जानते ही हैं, चारों ओर से बटोरना या संग्रह करना। अतः अपरिग्रह का अर्थ हुआ न्यूनतम आवश्यकताओं से अधिक का संग्रह न करना। अपरिग्रह का पालन करने वाले कुछ प्रमुख नाम बताइए। तो जिनमें महावीर स्वामी जी हैं, भगवान महावीर जिनको कहते हैं, आचार्य चाणक्य, स्वामी रामतीर्थ और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। हिंदी मान्यताओं के वैज्ञानिक जो आधार हैं, इस पर भी हम लोग कुछ बात कर लेते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं उसको जरूर अच्छे से समझें। जूते पहनकर भोजन क्यों नहीं करना चाहिए, इसका रीजन है जूते के तलों में अनेक प्रकार की गंदगी जैसे कीचड़ हो गया, मल हो गया, दुर्गंधपूर्ण वस्तुएं लगी होती हैं। भारतीय संस्कृति में भोजन करना एक पवित्र कार्य माना गया है। भोजन एक ईश्वरीय उपासना तुल्य कार्य होने से उसमें जूते का संसर्ग धार्मिक एवं वैज्ञानिक दोनों ही दृष्टि से निंदनीय होता है। ऋषियों के मत में मानव मात्र इस पृथ्वी पर एक परिवार के रूप में रहते हैं। अथर्ववेद में कहा भी गया है, जन्म विभ्रति बहुधा विवाचसम नाना धर्माणाम पृथ्वी यथौ कसम। अर्थात हिंदू जीवन वैदिक संस्कृति पर आधारित है। यही प्राचीनतम जीवन दर्शन है। इसी जीवन दर्शन ने विश्व को ज्ञान दिया है। विश्व की अनेक संस्कृतियों या अनेक संस्कृतियां इसी से उपजी हैं। अतः संपूर्ण पृथ्वी पर फैली मानव जाति का मानव जाति को प्रेरित करने वाली यह वसुंधरा भारत भूमि ही रही है। बात कर लेते हैं विश्व को प्रभावित करने वाले महान विभूतियों की, तो जिनमें सबसे पहले हैं कपिल। ब्रह्मांड के सृष्टि विकास संबंधी सिद्धांत के आद्य प्रवर्तक माने जाने वाले ब्रह्मांड की उत्पत्ति तथा निष्क्रिय ऊर्जा की अवधारणा को स्पष्ट किया।
और षष्ठी तंत्र ग्रंथ के रचयिता। इनका जन्म आज से लगभग पाँच हजार वर्ष पहले हुआ था। बात करते हैं महात्मा बुद्ध की। मानवतावाद के प्रवर्तक, अहिंसा के पुजारी, अष्टांग मार्ग के निरूपक, बौद्ध मत के प्रवर्तक माने जाते हैं। अरस्तु की बात करें, चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के महान यूनानी दार्शनिक एवं साहित्यकार जो प्लेटो के शिष्य और सिकंदर के गुरु थे। इन्हें पश्चिमी जगत का सबसे पहला वैज्ञानिक तथा राजनीतिक शास्त्री माना जाता है। ऐसा कोई विज्ञान, ऐसा कोई विषय विज्ञान या नहीं है आज यूरोप में नहीं है जिसके बीज इनकी रचनाओं में न मिलते हों। स्वामी विवेकानंद हिंदू समाज को नई संजीवनी देने वाले प्रखर हिंदू संन्यासी राष्ट्रभक्त विवेकानंद का आविर्भाव उन्नीसवीं शताब्दी की अब अभूतपूर्व उपलब्धि है। अमेरिका के शिकागो नगर में संपन्न विश्व मार्ग या विश्व धर्म सम्मेलन में उन्होंने अमेरिकी वासियों को बहनों और भाइयों के संबोधन से प्रभावित कर अपने भाषण में हिंदू संस्कृति की श्रेष्ठता को सिद्ध कर दिया था। धर्म और मत पंथ के बारे में भी हम लोग कुछ जानकारियां प्राप्त कर लेते हैं। सिख महापुरुष गुरु नानक देव जी थे। इस्लाम धर्म के जो महापुरुष थे हजरत मोहम्मद साहब थे। यहूदी धर्म से संबंधित हजरत मूसा, बौद्ध धर्म से महात्मा बुद्ध, जैन धर्म से भगवान महावीर महावीर, ईसाई धर्म से ईसा क्राइस्ट जिनको हम लोग कहते हैं, पारसी से जरथुस्त्र के बारे में हम लोगों ने इतना अध्ययन कर ही लिया है। मानव की एवता के कुछ सूत्र स्मरण दिए गए हैं, इनका भी स्मरण कर लेते हैं। एकस्मात् प्रयोसते जना, अर्थात प्राणी मात्र की उत्पत्ति एक ही से हुई है। रूपम रूपम प्रतिरूपम भू भू, अर्थात ईश्वर ने सबके रूप में अनेक को प्रकट किया है। तुका म्हणे चाले एकाची सत्ते, अर्थात सब एक ही सत्ता से चलता है। संत तुकाराम के बोल हैं। हे विश्वची माझे घर ऐसी मती जयाची स्थिर, किम बहुना चराचर आपणीचे जाहला। संत ज्ञानेश्वर महाराज, सज्जन व्यक्ति पूरे विश्व को अपना मानकर चलता है। वह संसार की चिंता इस मर्यादा तक करता है कि वह हर प्राणी मात्र में अपना अस्तित्व देखता है। एक नूर ते सब जग उपजया, कौन भले कौन मंदे, गुरु नानक देव। अब हम लोग अपने तृतीय पाठ की ओर बढ़ेंगे जिसका नाम है संस्कारों की परंपरा। तो चलिए इसमें क्या कुछ पढ़ना है इसको भी अच्छे से कंठस्थ करते हैं, याद करते हैं और अपनी परीक्षा की तैयारी के लिए आगे बढ़ते हैं।
सांस्कृतिक पर्व त्योहार, हमारे देश के पर्व हमारी सांस्कृतिक परंपरा के प्रतीक हैं। क्या आप अपने इन पर्वों के संबंध में जानते हैं? पहला, किस दिन शस्त्रों की पूजा होती है? तो शस्त्रों की पूजा विजयादशमी के दिन होती है। अपनी शिक्षा पूर्ण करके जब शिष्य अपने घर को प्रस्थान करते हैं तो वे गुरु को किस दिन गुरु दक्षिणा प्रदान करते हैं? तो उस दिन का नाम होता है गुरु पूर्णिमा। रक्षाबंधन का त्यौहार भारतीय मास श्रावण में मनाया जाता है। गुरु पूर्णिमा का उत्सव भारतीय मास आषाढ़ में मनाया जाता है। भारतीय नया वर्ष चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से प्रारंभ होता है। गणेश जी का जन्म दिवस भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाया जाता है। दीपों के उत्सव का नाम दीपावली है। सामाजिक समरसता के भाव में वृद्धि करने के उद्देश्य से शीत ऋतु में मनाए जाने वाले त्यौहार का नाम है मकर संक्रांति। सरस्वती जन्मोत्सव बसंत पंचमी को मनाया जाता है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं तीर्थों की। तो पुष्कर सबसे प्रथम, जो सबसे पहला है, राजस्थान में ऐतिहासिक नगर अजमेर, अजयमेर के समीप पुष्कर तीर्थ स्थित है। अग्निपुराण के तीर्थ महात्म्य प्रकरण में अग्निदेव वर्णन करते हैं। ब्राह्मण पुष्कर श्रेष्ठ तीर्थ है। पुष्कर में संपूर्ण देवताओं के साथ ब्रह्मा जी निवास करते हैं। सब कुछ जानने वाले मुनि और देवता स्नान करके सिद्धि प्राप्त कर चुके हैं। पुष्कर में देवताओं और पितरों की पूजा करने वाले मनुष्य अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त करके ब्रह्मलोक में जाते हैं। जो कार्तिक की पूर्णिमा को वहाँ अन्न अन्न दान करता है, वह शुद्ध चित्त होकर ब्रह्मलोक का भागी होता है। पुष्कर में निवास, जप और श्राद्ध करने से मनुष्य अपनी सौ पीढ़ियों का उद्धार करता है। पुष्कर चारों तरफ पहाड़ों से घिरा हुआ रमणीक स्थान है। संपूर्ण भारत में पुष्कर में ब्रह्मा जी का पौराणिक मंदिर है। ब्रह्मा जी के मंदिर के पास ही ऊंची पहाड़ी पर गायत्री का मंदिर भी है। इन मंदिरों के अलावा तीस से चालीस अन्य मंदिर भी हैं। रंग जी का मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। कुरुक्षेत्र महाभारत काल का प्रसिद्ध युद्ध क्षेत्र है। युद्ध भूमि को तो परिस्थितियों के कारण बन गई थी, परंतु कुरुक्षेत्र का महत्व इसके अति प्राचीन वैदिक कालीन तीर्थ तत्वों के कारण है। अग्निदेव अग्निपुराण के तीर्थ महात्म्य के वर्णन करते हुए मैं कुरुक्षेत्र जाऊंगा, कुरुक्षेत्र में निवास करूंगा, जो सदा ऐसा कहता है वह शुद्ध होता है और उसे स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। कुरुक्षेत्र में विष्णु आदि देवताओं का निवास है। वहाँ निवास करने से मनुष्य श्रीहरि के धाम में जाता है। कुरुक्षेत्र से होकर ही सरस्वती नदी बहती थी, जो अंतः सलिला सलीला हो गई। इसे अब पुनः प्रवाहित करने के प्रयास किए जा रहे हैं। भद्रकाली शक्तिपीठ, ब्रह्म सरोवर, सन्निहत सरोवर, स्थानेश्वर महादेव, ज्योतिश्वर, गीता उपदेश स्थली, विद्या भारती का सांस्कृतिक शिक्षा स्थान कुरुक्षेत्र में ही है। तीसरा पुनौरा, यह स्थान उत्तर बिहार के सीतामढ़ी जिला मुख्यालय के निकट पुनौरा ग्राम में स्थित है। मिथिला में दुर्भिक्ष पड़ जाने पर राजा जनक ने हलेष्ट यज्ञ के पश्चात हल बैल से भूमि शोधन किया। यही भूमि शोधन के क्रम में भूमि से वैशाख शुक्ल नवमी सीता शिशु रूप में प्रकट हुई। जनक ने इसे स्वीकार कर पालन पोषण किया। पुनौरा जानकी के स्थान जन्म स्थान के रूप में सुविख्यात है। यह स्थान पुंडरीक ऋषि के आश्रम के पास था, जिसे आज पुनौरा धाम कहते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं मंदिर में घंटा और शंखनाद। तो क्यों बजाए जाते हैं घंटे और क्यों शंखनाद की ध्वनि गूंजती है?
देव स्थानों में पूजा के समय घंटानाद किया जाता है। घंटानाद से वायु में पहले से अवस्थित ध्वनि तरंगे क्षीण हो जाती हैं और वेद मंत्रों की शक्ति पूरे वेग से एकाग्र मन पर अपना प्रभाव करती हैं। मंदिर का संपूर्ण वायुमंडल उसी ध्वनि से परिपूर्ण हो जाता है। आरती के समय यह नाद हमें अंतर्माई अंतर्यामी परमात्मा के समीप उपस्थित होकर आनंद गंगा में डुबकी लगाने का सुयोग प्रदान करती है। शंख विज्ञान। शंख की उत्पत्ति श्रीमद् भागवत महापुराण में वर्णित समुद्र मंथन के समय समुद्र में से चौदह रत्नों की प्राप्ति हुई थी। उन चौदह में आठ रत्न शंख था, आठवां रत्न शंख था। हिंदू देवता विष्णु के चतुर्भुज रूप में स्थित शंख, चक्र, गदा व पद्म में इसका स्थान प्रथम है। विज्ञान के अनुसार शंख क्या है? शंख समुद्र में रहने वाला एक जलचर है और अधिक स्पष्ट कहना है तो शंख खारे पानी में रहने वाला प्राणी का एक रक्षात्मक कवच है और प्राणी शास्त्र के वर्गीकरण के अनुसार उसका मृदुकाय वर्ग में समावेश होता है। शंखनाद करने से होने वाले लाभ। शंख का आंख पर तेजस्वी प्रभाव पड़ता है। कान के रोगों में उपयोगी है। शंखनाद से फेफड़े व छाती मजबूत होते हैं। शंखनाद से किडनी मजबूत होती है। शंखनाद से हृदय की बीमारियों में लाभ मिलता है। बात करते हैं सदग्रंथों की, जिसमें पहला सदग्रंथ है रामचरितमानस। श्री रामचरितमानस में हम राजा दशरथ के चारों पुत्रों के नामकरण संस्कार के संबंध में चौपाइयों का अध्ययन करेंगे और उन्हें कंठस्थ करेंगे। तो चलिए चौपाई क्या है इसको सुनते हैं। कछुक दिवस बीते यही भांति, जात न जानिय दिन अरुण राती, नामकरण कर अवसरु जानी, भूप बोल पठेउ मुनि ज्ञानी। अर्थ इस प्रकार कुछ दिन बीत गए, दिन और रात जाते हुए जान नहीं पड़ते, तब नामकरण संस्कार का समय जानकर राजा ने ज्ञानी मुनि श्रेष्ठ जी से जी को बुला भेजा। चौपाई। कर पूजा भूपति अस भाषा, धैर्य नाम जो मुनि गुण राखा, इनके नाम अनेक अनुपा, मैं नृप कहब स्वमति अनुरूपा। अर्थात मुनि की पूजा करके राजा ने कहा, हे मुनि, आपने मन में जो विचार रखे हों वे नाम रखिए। मुनि ने कहा, हे राजन, इनके अनेक अनुपम हैं, अनुपम नाम है, फिर भी मैं अपनी बुद्धि के अनुसार कहूँगा। जो आनंद सिंधु सुख राशि, सी करते त्रैलोक सुपासी, सो सुख धाम राम असनाम, अखिल लोकदायक विश्रामा। अर्थ ये जो आनंद के समुद्र और सुख की राशि है, जिस आनंद सिंधु के एक कण से तीनों लोग सुखी होते हैं, उन आपके सबसे बड़े पुत्र का नाम राम है, जो सुख का भवन और संपूर्ण लोकों को शांति देने वाला है। विश्व भरन पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत अस होई, जाके सुरिमन सुमिरन ते रूप नासा, नाम शत्रुघ्न बेर प्रकाशा। अर्थात जो संसार का भरण पोषण करते हैं, उन आपके दूसरे पुत्र का नाम भरत होगा, जिनके स्मरण मात्र से शत्रु का नाश होता है, उनका वेदों में प्रसिद्ध शत्रुघ्न नाम है। दोहा। लक्ष्मण धाम राम प्रिय सकल जगत आधार, गुरु वशिष्ठ ही राखा लक्ष्मण नाम उदार। जो शुभ लक्षणों के धाम श्री राम जी के प्यारे और सारे जगत के आधार हैं, गुरु वशिष्ठ ने उनका लक्ष्मण ऐसा श्रेष्ठ नाम रखा। बात करते हैं श्रीमद् भगवद गीता की। भगवान श्री कृष्ण के श्रीमुख से निकली श्रीमद् भगवद गीता का ज्ञान होने पर मनुष्य का जीवन पथ सुगम होता है। उसके लिए हमें क्रमशः आगे बढ़ना होगा। तथा श्वेतहर हरियुक्ते महति स्यंदने स्थितौ माधवा पंडवश्वय दिव्यौ शंख शंखौ पद्मधमत्तु। अर्थात इसके अनंतर सफ़ेद घोड़ों से युक्त उत्तम रथ में बैठे हुए श्री कृष्ण और अर्जुन ने भी अलौकिक शंख बजाए और पांचजन्य हृषिकेशो देवदत्तः धनंजयः पौंड्रम ददमो महाशंख भीमकर्मा वृकोदरः। अर्थात श्री कृष्ण ने पांचजन्य नामक, अर्जुन ने देवदत्त नामक और भयानक कर्म वाले भीमसेन ने पौंड्र नाम शंख महाशंख बजाया। अनंत विजयम राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणि पुष्पकौ। अर्थात कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनेक विजय नामक और नकुल सहदेव ने सुघोष और मणिपुष्पक नामक शंख बजाए। गीता प्रश्नोत्तरी। महाभारत युद्ध के प्रारंभ में भगवान श्री कृष्ण ने कौन सा शंख बजाया? तो उसका नाम था पांचजन्य शंख। अर्जुन ने कौन सा शंख बजाया? देवदत्त नाम का शंख अर्जुन ने बजाया। भीमसेन ने कौन सा शंख बजाया? तो पौंड्र नामक जो शंख था वो भीमसेन ने बजाया। अर्जुन के रथ के घोड़े किस रंग के थे? तो अर्जुन के रथ के घोड़े सफ़ेद रंग के थे। युधिष्ठिर के शंख का नाम बताइए। तो युधिष्ठिर के शंख का नाम था अनंत विजय। नकुल के शंख का नाम सुघोष था और सहदेव के शंख का नाम मणिपुष्पक था। महाभारत का युद्ध किस किस के मध्य हुआ? तो आप लोग जानते ही होंगे कि महाभारत का युद्ध कौरव और पांडवों के बीच हुआ था। महाभारत का युद्ध किस स्थान पर हुआ था? वह स्थान कुरुक्षेत्र अर्थात हरियाणा था। अब हम लोग बात करते हैं सुभाषित से पूछे जाने वाले जो श्लोक हैं, निम्नलिखित सुभाषित कंठस्थ कीजिए और अपने आचार्य शिक्षक जी से इनका अर्थ अवश्य पूछिए। तो इनका जो श्लोक है वो आप लोग जरूर स्मरण करें। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलं विद्या विवादाय धनं मदाय शक्तिः परेषां परिपीडनाय खलस्य साधोर्विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय अल अलसस्य कुतो विद्या अविदस्य कुतो धनम् अधनस्य कुतो मित्रम् अमित्रयः अमित्रस्य कुतः सुखं येषां न विद्या न तापो येषां न विद्या तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्मः ते मर्त्यलोके भुवि भारभूतः मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति। काकः कृष्णा पिकः कृष्णा को भेदः पिककायकयो वसंत समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। आप अब हम लोग बात करने वाले हैं शिष्टाचार की। तो समस्त शिष्टाचार के जो आप लोगों ने इस विद्या भारती पुस्तक से सीखा है, आगे भी सीखते चलेंगे इसी प्रकार से। आप बड़े होनहार होनहार छात्र हैं। आप अपने अच्छे व्यवहार के कारण ही तो अपने माता पिता एवं आचार्यों के प्रिय भी हैं। अपने सहपाठियों के बीच में आपके गुणों का सम्मान होता है, आखिर क्यों? इसका उत्तर नीचे लिखे वाक्यों के अनुसार आप लोगों को रिक्त स्थानों से ज्ञात हो जाएगा। आप आगंतुकों को दान हाथ जोड़कर नमस्ते करते हैं। घर में पूजा पाठ के समय आप भी सहभागी रहते हैं। आप कक्षा में आचार्य शिक्षक जी से अनुमति लेकर प्रवेश करते हैं। आप सदैव कक्षा में आचार्य जो शिक्षक होता है उसी के सम्मुख होकर खड़े होकर ही प्रश्न पूछते हैं अथवा उत्तर देते हैं। अपने मित्रों के साथ खेलते समय खेल भावना रखते हैं। मार्ग में चलते समय अंधे लूले लंगड़े व्यक्ति की आप सहायता भी करते होंगे। जब दो व्यक्ति बात कर रहे हैं तो आप बीच में नहीं बोलते होंगे। विद्यालय के उत्सवों के अवसर पर आप अपने साथियों के साथ प्रत्येक कार्य में सहयोग करते हैं। आप सदैव बड़ों का सम्मान करते हैं। अब बात करते हैं हमारा विद्यालय यानी कि अपना विद्यालय। अपने विद्या मंदिर के बारे में कुछ बातें यहाँ लिखी हैं, आप इस संदर्भ में हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए। क्या विद्या मंदिर में अवकाश के दिन भी जाने की इच्छा होती है? तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जाने की इच्छा होती होगी, क्योंकि वहाँ का जो परिवेश है, वहाँ का जो वातावरण है, वो आपके शिक्षा के अनुकूल बन चुका है और आप उस शिक्षा में बिल्कुल एकदम तत्पर रूप से समाहित हो चुके हैं। आपका जो मन होता है वो आपका अंतर्मन जो होता है उसी विद्यालय में लगा रहता है। तो पहला प्रश्न आप हाँ में ही देंगे, ऐसा मेरी कल्पना है। विद्या मंदिर में कहीं पड़ी गंदगी को क्या आप स्वयं भी साफ करते हैं? तो बिल्कुल हाँ है। विद्या मंदिर में पढ़ने वाले समस्त विद्यार्थी, चाहे वो विद्यार्थी ही हो क्यों ना, शिक्षक ही क्यों ना हो, यहाँ तक कि वहाँ का प्रधानाचार्य भी, वहाँ के जो भी प्रबंधन जो समिति के सदस्य होते हैं वो भी अपने विद्यालय में सफाई का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ध्यान देते हैं और कभी-कभी तो स्वयं वे सफाई भी कर देते हैं। अपनी कक्षा में डेस्क, कुर्सी, मेज़, दीवार पर चित्र तथा मानचित्र व्यवस्थित है, क्या यह आप प्रतिदिन देखते हैं? तो मैं बता दूं तो विद्या भारती के समस्त स्कूलों में सिर्फ मानचित्र ये सब ही नहीं होता, अपितु महापुरुषों की जो बातें होती हैं वो भी वर्णित होती हैं। आप लोगों ने अपने विद्यालय में अवश्य देखी होंगी। क्या विद्या मंदिर में बाल भारती, बाल सभा में छोटे मोटे काम, झाड़ू लगाना, दरी बिछाना, कुर्सी मेज लगाना आदि काम आप कभी करते हैं? तो बिल्कुल सही बात है, आप लोगों ने विद्या मंदिर में पढ़ाई की है और विद्या मंदिर में पढ़ाई कर रहे हैं तो आपने ये समस्त कार्य किए होंगे। क्या आप विद्या मंदिर में उद्यान में फल फूल और पौधों की देखभाल करने में आनंद लेते हैं? तो ये बात भी बिल्कुल उसी तरह सही है जिस प्रकार से आप लोगों ने दरी बिछाना सीखा था, आप लोग पेड़ और पौधों को जो है पानी भी देते होंगे। क्या विद्या मंदिर कर्मचारी, आचार्य, प्रधानाचार्य आदि के प्रति आपके हृदय में स्नेह और सम्मान की भावना है? तो मैं खुद एक विद्या मंदिर आचार्य हूँ, मेरे प्रति बच्चों के मन में जो भावना है वो मुझे स्वयं पता है। सभी जो बच्चे हैं वो मुझे स्नेह प्यार करते हैं। ऐसा मैं आप लोगों से भी उम्मीद करके चल रहा हूँ कि विद्या मंदिर के जो भी कर्मचारी वहाँ पर कार्य करते होंगे, चाहे वो प्रधानाचार्य ही क्यों ना हो, आचार्य ही क्यों ना हो, या चाहे वो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी ही क्यों ना हो, आपके मन में उनके लिए स्नेहपूर्ण भावना जरूर रहती होगी। उनके नाम पते आदि की जानकारी आप लोग रखते होंगे, ये भी आपका हाँ ही में ही उत्तर होगा। अपने घर आए अतिथि संबंधियों को क्या आप विद्या मंदिर दिखाने ले जाते हैं? अगर आप नहीं ले जाते हैं तो उन्हें अवश्य विद्या मंदिर के जो वातावरण है उससे जो है परिचित अवश्य कराएं और अपने विद्यालय की जानकारी भी उन्हें दें और आप विद्या भारती से संबंधित जो भी आप लोगों को बातें सिखाई गई हों उसको ज़रूर बताएं और जो भी सीखी हैं आप लोगों ने, जो भी बातें सीखी हैं, महत्वपूर्ण श्लोकों के बारे में आप लोगों ने जो सीखा है वो सब उनको अवश्य सुनाएं।
क्या आप अपने विद्या मंदिर की विशेषताएं दूसरों को बताते हैं? तो ये बात बिल्कुल सही है कि विद्या मंदिर की जो बातें होती हैं वो अपने आप ही सामने वाले को समझ आने लगती हैं, क्योंकि विद्या मंदिर से पढ़ा हुआ छात्र हमेशा अपने चेहरे पर एक मुस्कान, हमेशा अपने चेहरे पर एक सकारात्मक सोच रखता है जिसको सामने वाला स्वयं आसानी से पढ़ सकता है। अब बात करते हैं गुरु भक्तों की कथाएँ की। आप अपने यहाँ गुरु को भगवान का स्थान प्राप्त है, क्यों ना प्राप्त हो? हमारे पालन पोषण का कार्य हमारे माता पिता करते हैं और हमारे भावी जीवन का निर्माण गुरु करते हैं। ऋषिकुल और गुरुकुलों में छात्र को गुरु से माता पिता का स्नेह भी प्राप्त होता है और वह विद्या भी प्राप्त होती है जिसके आधार पर छात्र अपने भावी जीवन का निर्माण करता है। तभी तो कहा गया है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरु नमः। अर्थात नीचे कुछ गुरु भक्तों के जीवन की घटनाओं का वर्णन है, उसके आधार पर उस शिष्य का नाम रिक्त स्थानों में अंकित कीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं। एक बार संवत 1712 में जब शिवाजी महाराज सतारा में थे, तब उनके गुरु श्री समर्थ रामदास स्वामी करज गांव से चलकर भिक्षा मांगते हुए राजद्वार पर पहुंचे। शिवाजी महाराज ने उन्हें साष्टांग प्रणाम करके एक पत्र लेकर उनकी झोली में डाल दिया, जिसमें वह लिखा जिसमें यह लिखा था कि आज तक मैंने जो कुछ अर्जित किया है वह सब स्वामी के चरणों में समर्पित है। दूसरे दिन शिवाजी महाराज भी अपने गुरु स्वामी रामदास के साथ झोली लटकाकर भिक्षा मांगने लगे, परंतु जब श्री समर्थ ने उन्हें समझाया कि राज करना तुम्हारा धर्म है, तब श्री शिवाजी महाराज ने अपने हाथ में शासन सूत्र ले लिया और गुरु स्वामी समर्थ के आदेशानुसार राजकार्य संभालने लगे। पहला जो प्रश्न है, मैंने तुम्हें गायों का दूध पीने से मना किया है, फिर तुम क्या खा पी कर दिन बिताते हो? गुरु ने शिष्य से शिष्य उपमन्यु से प्रश्न किया। शिष्य ने बड़े विनम्र स्वर से उत्तर दिया, गुरु गुरुदेव, मैं बछड़ों के दूध पीते समय गिरे झाग को चाट कर अपनी क्षुधा शांत करता हूँ। आकाश में काली घटा घिरी और तेज वर्षा प्रारंभ हो गई। गुरु धौम्य चिंतामग्न थे कि धान के खेत की मेड़ को तोड़कर पानी बाहर न निकल जाए। उनके शिष्य आरुणि ने उनकी इस चिंता को दूर करने हेतु पानी में स्वयं लेटकर पानी को खेतों से निकलने से रोक दिया। मित्र एवं भ्रातृ प्रेम। जन जन के हृदय पर शासन करने वाले भगवान श्री कृष्ण ने द्वारपाल के मुंह से जैसे ही अपने मित्र सुदामा जैसे ही अपने मित्र का नाम सुना, नंगे पैरों दौड़ पड़े जो और जा लिपटे अपने मित्र सुदामा से। फुट फुट कर रोते हुए कहने लगे, हाय महा हाय महा दुख पायो, सखा तुम आए, इतय न कितय दिन खोए। राम लक्ष्मण का भ्रातृ प्रेम अनुकरणीय है। पिता से भी अधिक भाई से प्रेम करने वाले राम के मुंह में से कुछ बातें सुनते हैं। जो जनतेउ बन बंधु बछेहु, पिता बचन मनतेउ नहीं ओहू। सुत बित नारी भवन परिवारा होई हैं, जाहि जग बारही बारा। अस विचार जे जागहु ताता, मिलहि न जगत सहोदर भ्राता। आइए मित्र प्रेम एवं भ्रातृ प्रेम के लिए हमारे प्रेरणा स्रोत बनने वाले कुछ महापुरुषों के जीवन के प्रसंगों पर भी दृष्टि डालते हैं।
एक बार महाराणा प्रताप को जंगल में मुगलों की सेना ने उन्हें रोक लिया, घेर लिया। उस समय महाराणा प्रताप अकेले थे। उनसे बचने के लिए महाराणा प्रताप को एक नाला पार करना था। उनके घायल घोड़े चेतक ने नाला पार तो कर लिया, परंतु अपने प्राण त्याग दिए। तब उनके भाई शक्ति सिंह ने अपना घोड़ा दे दिया। आगे आगे महाराणा प्रताप, पीछे मंगल सैनिक, मुगल सैनिक। राणा के सिर पर शत्रु की तलवार ने कुछ ही इंच की दूरी थी, परंतु पलक झपकते ही शत्रु सैनिक की बाह तलवार सहित शरीर से अलग जा गिरी और सिर धड़ से अलग हो गया। इस प्रकार शक्ति सिंह ने अपने बड़े भाई राणा प्रताप के प्राणों की रक्षा के लिए स्वयं को संकट में डाल दिया। अपने प्रिय मित्र सुदामा के घर के चावलों को श्री कृष्ण ने बड़े प्रेम पूर्वक खाया। तुम्हारे ही भाग्य से श्री राम वन को जा रहे हैं, हे पुत्र, दूसरा कोई कारण नहीं। संपूर्ण पुण्यों का सबसे बड़ा फल यही है। माता सुमित्रा की आज्ञा प्राप्त होने पर लक्ष्मण श्री राम के साथ वनवास को चले गए। शक्ति लगने से मूर्छित भाई लक्ष्मण को गोद में लेकर श्री राम ने प्रतिज्ञा की कि बिना छोटे भाई के वह घर लौट कर नहीं जाएंगे। अयोध्या का राजा बनना अस्वीकार कर भरत ने श्री राम की पादुकाएं राज्य सिंहासन पर रखी और सेवक की भांति राज्य का संचालन किया। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था। महाराणा प्रताप के छोटे भाई का नाम शक्ति सिंह था। अब बात करते हैं आदर्श विद्यार्थी के क्या क्या गुण होने चाहिए, इनको भी सीखते हैं। ये वे गुण हैं जो अच्छे विद्यार्थी में अवश्य होने चाहिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है आप लोगों को। सूर्योदय से पूर्व उठना हमेशा चाहिए आप सभी लोगों को। उठकर माता पिता के चरण स्पर्श करना चाहिए। नित्य दांत स्वच्छ करना चाहिए। नित्य शौचादि से निवृत्त होना चाहिए। नित्य स्नान व भगवत भजन करना चाहिए। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए नित्य व्यायाम करना आवश्यक है। सदा स्वच्छ कपड़े ही पहनने चाहिए। गुरुजनों का आदर करना चाहिए। माता पिता और गुरु की आज्ञा का पालन करना ही एक छात्र का अधिकार है। एक छात्र को पालन करना ही चाहिए। सबसे सदा प्रिय वाणी बोलना चाहिए। अच्छे विद्यार्थियों से मित्रता रखनी चाहिए। महापुरुषों की जीवनी पढ़नी चाहिए। परोपकारी कार्यों में सदैव आगे आना चाहिए। नित्य कुछ समय महापुरुषों की जीवनियाँ, अच्छे गीतों तथा कहानियों की पुस्तकें अवश्य पढ़नी चाहिए। माता कहे जाने वाले तुलसी के पौधे में जल अवश्य देना चाहिए। सभी प्राणियों के प्रति कल्याण भाव होने के कारण हमें गाय को रोटी तथा चींटी को आटा खिलाना चाहिए। बात करते हैं संस्कारों का जो उल्लेख किया गया है उनको भी सीख लेते हैं। संस्कार वह प्रक्रिया है, वह क्रिया है जिसके ऐहिक एवं पारलौकिक जीवन शुद्ध बनता है, उसे संस्कार कहते हैं। कुल सोलह संस्कार होते हैं, जिनमें पहला संस्कार गर्भाधान होता है, दूसरा पुंसवन होता है, तीसरा सीमंतोन्नयन संस्कार होता है, चौथा जातकर्म संस्कार होता है, नामकरण, उसके बाद निष्क्रमण, उसके बाद अन्नप्राशन, उसके बाद चूड़ाकर्म, कर्णवेद्य, उपनयन संस्कार, वेदारंभ संस्कार, समावर्तन संस्कार, विवाह संस्कार, वानप्रस्थ संस्कार, संन्यास संस्कार और अंत्येष्टि संस्कार अंतिम में होता है।
हम यहाँ पर तीन संस्कारों के संबंध में जानकारी प्राप्त करेंगे जो कि महत्वपूर्ण है। सबसे पहला संस्कार उपनयन संस्कार हिंदू धर्म का दसवां संस्कार है। यह संस्कार सात वर्ष की या तेरह वर्ष की आयु में संपन्न होता है। उपनयन का अर्थ होता है कि ज्ञान के नेत्रों को प्राप्त करना। उपनयन संस्कार में बालक को जनेऊ यज्ञोपवीत पहनाया जाता है और विद्या प्रारंभ कराई जाती है। वेदारंभ संस्कार। वेदारंभ संस्कार हिंदू धर्म का ग्यारहवां संस्कार है। यज्ञोपवीत के पश्चात बालक को वेदों के अध्ययन के बारे में विशिष्ट ज्ञान से परिचित होने परिचित होने के लिए योग्य आचार्य के पास गुरुकुल भेजा जाता है, जहां आचार्य के मार्गदर्शन में विद्यार्थी वेदों के गूढ़ रहस्यों का अध्ययन करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं समावर्तन संस्कार की, जो कि बारहवां संस्कार है। समावर्तन का शाब्दिक अर्थ है वापस लौटना। प्राचीन काल से ही गुरुकुल में शिक्षा पूर्ण होने के पश्चात विद्यार्थी को गुरुकुल से विदाई दी जाती है। अतः समावर्तन संस्कार जिसमें आचार्य विद्यार्थी का उपदेश देकर देश कर आगे के जीवन गृहस्थ आश्रम के दायित्व के बारे में बताया जाता है, इसको ही समावर्तन संस्कार कहते हैं। इसी को ही समावर्तन संस्कार कहते हैं। चलिए आगे अगले पाठ की ओर चलते हैं, जिसका नाम है हमारा गौरवशाली इतिहास। भारतीय काल गणना संसार की किसी विशेष घटना से काल गणना प्रारंभ की जाती रही है। इस गणना में वर्ष, मास और दिन का समावेश रहता है। भारत में अनेक संवत प्रारंभ हुए, जिनमें विक्रम संवत, शालिवाहन संवत, शक संवत, राम संवत, कृष्ण संवत आदि प्रमुख हैं। इनमें से विक्रम संवत सर्वाधिक प्रचलन में है। प्रत्येक वर्ष बारह मास होते हैं, जिनका नामकरण पूर्णिमा के दिन क्षितिज या उसके समीपस्थ नक्षत्र के आधार पर किया गया है। मास में दो पक्ष होते हैं, शुक्ल पक्ष एवं कृष्ण पक्ष। प्रति तीसरे वर्ष सौर मास और चंद्रमास में सामंजस्य हेतु एक मास बढ़ जाता है, जिसे अधिमास या मलमास कहते हैं। दो अमावस्या के बीच में संक्रांति नहीं आए तो यह मास अधिमास कहलाता है, और जब दो अमावस्याओं के बीच संक्रांति आए तो यह छह मास कहलाता है। संक्रांति सूर्य को एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करने को कहते हैं। भारतीय काल गणना के अनुसार समय की छोटी इकाई विपल है, अर्थात साठ विपल बराबर एक पल, साठ पल बराबर एक घड़ी और ढाई घड़ी बराबर एक घंटा। साठ घड़ी बराबर एक दिन एक रात अर्थात चौबीस घंटे। चार घड़ी का एक चौघड़िया होता है या लगभग डेढ़ घंटे का होता है। विक्रमी संवत के अनुसार नव वर्ष का प्रथम दिन चैत्र शुक्ल प्रतिपदा है। हमारे यहाँ काल की गणना सृष्टि के प्रथम दिन से की गई है, जिसके अनुसार इस समय युगाब्द इक्यावन सौ बाईस तथा विक्रमी संवत दो हजार सतहत्तर है। रामायण की कथा।
श्री राम सर्वत्र व्याप्त हैं, उनको कौन नहीं जानता, वे तो पुरुषोत्तम थे। उनकी कथा का वर्णन रामायण में है, क्या आप जानते हैं? रामायण की रचना आदि कवि वाल्मीकि ऋषि ने की थी। रामायण संस्कृत भाषा में लिखी गई है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के पिता का नाम दशरथ और माता का नाम कौशल्या था। सीता के पिता राजा जनक थे। मूर्छित लक्ष्मण के लिए संजीवनी लाने वीर हनुमान गए थे। लंका विजय के पश्चात राम ने विभीषण को वहां का राज्य प्रदान किया था। नल एवं नील ने समुद्र पार करने के लिए सेतु का निर्माण किया। लव कुश श्री राम के पुत्र थे। लव कुश का जन्म वाल्मीकि ऋषि आश्रम में हुआ था। रामायण ग्रंथ अन्य भाषाओं में भी लिखी जा चुकी है। आइए पता करते हैं कौन कौन सी भाषाओं में राम रामायण लिखी जा चुकी है। तो कंब रामायण तमिल में, कृतिवास रामायण बंगला में, रंगनाथ रामायण तेलुगु में, तोरवे रामायण कन्नड़ में, अध्यात्म रामायण मलयालम में, बरवै रामायण अवधी भाषा में। स्वराज्य सूर्य महाराणा प्रताप 9 मई सन 1540 विक्रमी संवत पंद्रह सौ सत्तानबे ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया का वह दिन धन्य है जब मेवाड़ का किशोर सॉरी जब मेवाड़ की शौर्य भूमि पर मेवाड़ मुकुटमणि प्रताप का जन्म हुआ। बप्पा रावल के कुल की अक्षुण्ण कीर्ति की उज्ज्वला पताका, राजपूतियान एवं शौर्य का पुण्य प्रतीक महाराणा सांगा का वह पुत्र फागुन शुक्ल पंद्रह तदनुसार तीन मार्च पंद्रह सौ बहत्तर को सिंहासन पर आसीन हुआ। उस समय तक अधिकांश राजपूत नरेश कूटनीतिज्ञ बादशाह अकबर के दरबार में उपस्थित हो चुके थे। शौर्य की प्रतिमूर्ति महाराणा प्रताप ही ऐसे थे जिन्होंने धर्म एवं स्वाधीनता के लिए आजीवन संघर्ष किया। वह सदा परतंत्रता की ओर अधर्म के विरुद्ध संग्राम के प्रतीक रूप में याद किए जाएंगे। 18 जून 1576 में अकबर ने अकबर के सेनापति मान सिंह तथा महाराणा प्रताप के मध्य हल्दीघाटी में घोर संग्राम हुआ। आज यह राजपूताने की पावन बलि बलिदान भूमि बन गया है। महाराणा की रक्षा महाराणा की रक्षा के लिए उनके प्रिय घोड़े चेतक का बलिदान भी यहीं पर हुआ। इसके पश्चात महाराणा चित्तौड़ छोड़कर वनवासी हो गए। घास की रोटियां खाईं, अरावली की गुफाओं ही आवास और शिलाएं शैया बन गईं, परंतु प्रताप ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की। महाराणा ने प्रतिज्ञा की, जब तक चित्तौड़ को स्वाधीन न करा लूँगा, भूमि ही मेरा सैया होगी, सोने चांदी के बर्तनों में भोजन नहीं करूँगा तथा महलों में नहीं रहूँगा। महाराणा प्रताप ने इस दृढ़ प्रतिज्ञा का जीवन भर पालन किया। मेवाड़ के गौरव भामाशाह से उन्हें प्रचुर आर्थिक सहायता मिली और महाराणा ने पुनः सेना का संगठन किया। चित्तौड़ को छोड़कर सभी दुर्ग पुनः जीत लिए। उदयपुर को राजधानी बनाया। 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे तदनुसार माघ शुक्ल ग्यारह विक्रमी संवत सोलह सौ तिरपन को स्वराज और स्वधर्म के प्रतीक महाराणा प्रताप परमधाम को प्रस्थान कर गए। आज भी राजधानी लोक कथाओं में कहा जाता है, माई एहड़ा पूत जड़ जेहड़ा राणा प्रताप, अकबर सूतो ओज के जाड़ सिराणे सांप। अब बात कर लेते हैं बाल क्रांतिकारी की। स्वाधीनता स्वयं स्वयं में प्राप्त होने वाली कोई सहज उपलब्धि नहीं है, बल्कि यह उन स्वप्न दृष्टाओं की विशद परिकल्पना है जिन्होंने स्वतंत्रता की बलिवेदी पर अपना सर्वस्व न्यौछावर कर इसे साकार किया है। माँ की चरण रज में स्वयं को समर्पित करने वाले महान क्रांतिकारियों में कुछ ऐसे भी थे जो जीवन की प्रथम दहलीज बचपन में ही जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गाधिपति गयशी का भाव लिए मातृभूमि की बलिवेदी पर अपने प्राणों का उत्सर्ग कर भारतीय इतिहास के गौरवमय पृष्ठों पर स्वर्णाक्षरों में अंकित किए गए हैं। आइए हम इन कुछ बाल क्रांतिकारियों का भी स्मरण कर लेते हैं। तो पहला जो नाम आता है सीताराम और ढोंडी संतु, महाराष्ट्र के सांगली जिले के मंगरोल गांव के निवासी तथा दलित परिवार से संबंधित 12 वर्ष की अल्पायु के बालक थे, जिन्होंने अपने गांव वासियों को फिरंगी पुलिस के अत्याचार से बचाने के लिए स्वयं को बलिदान कर दिया। बच्चन प्रसाद बच्चन प्रसाद छट्टू गिरी और झगरू शाह बिहार के सीवान जिले में 1942 के आंदोलन के समय सीवान के न्यायालय पर तिरंगा फहराते समय पुलिस से जूझते हुए मात्र 12 वर्ष की आयु में शहीद हो गए। बिशन सिंह कूका पंजाब के वीर कूकाओं द्वारा गोरक्षा आंदोलन के समय कसाईयों से गायों को छुड़ाने के कारण शहीद हुए पैंसठ कूकाओं में से एक तेरह वर्ष का बालक था, जिसने अंग्रेज अधिकारी कावन द्वारा गुरु के प्रति अपशब्द कहने पर उस अंग्रेज की दाढ़ी नोच डाली। परिणाम स्वरूप उसके दोनों हाथ कटवा दिए गए और मातृभूमि की बलिवेदी पर एक और बालक शहीद हो गया। कालीबाई राजस्थान के डूंगरपुर जिले की एक तेरह वर्षीय बालिका जिसने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष करते हुए अपने विद्यालय के दो अध्यापकों नाना भाई जी और सेंगा भाई जी को अंग्रेजों के कब्जे से छुड़ाते हुए अपने जीवन को अपने जीवन की बलि चढ़ा दी। अब हम लोग बात करते हैं बाजी राउत की। उड़ीसा के नीलकंठपुर गांव का तेरह वर्षीय बालक जिसने अंग्रेज सिपाहियों को अपने पिता की नाव पर नदी पार कराने से इनकार कर दिया और इस पर अंग्रेज सिपाहियों की क्रूरता का शिकार हो गया। हमारे वनवासी वीर। तो वनवासी वीरों में सबसे जो पहला नाम आता है बिरसा मुंडा का, इनके बारे में भी आज बात कर लेते हैं। इनका जन्म 15 नवंबर 1875 को उन्निहातु गांव झारखंड में हुआ था। इन्होंने 1899 से लेकर 1900 तक अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया था। मुंडा योद्धाओं ने वीरतापूर्वक अद्भुत पराक्रम दिखलाया। उस युद्ध की वीरता की कहानियां मुंडा परिवारों में आज भी बड़े गौरव के साथ कही और सुनी जाती है। बिरसा मुंडा ने अठारह में मुंडाओं से लगान अदा न करने तथा बेगार न करने का आह्वान किया था।
दूसरा जो नाम आता है बालक दुद्धा का, तो दुद्धा एक भील बालक था। उसके पिता महाराणा प्रताप की सेना के एक वीर सैनिक थे। एक बार उसकी माँ ने दो मोटी मोटी रोटियाँ खाने को दी। वह रोटियों को लेकर सात दिनों से भूखे महाराणा प्रताप के बच्चों को देने के लिए घनघोर जंगल की ओर चल दिया। रास्ते में शत्रु सेना ने उस पर हमला कर दिया, किंतु विचलित हुए बिना रोटियाँ महाराणा प्रताप तक पहुंचाकर मृत्यु को गले लगा लिया। कुंभलगढ़ की विजय का श्रेय, सारा श्रेय दुद्धा को है, वह अमर है। आइए बात करते हैं अपने अगले पाठ की, जिसका नाम है भारतीय विज्ञान की उज्जवल परंपरा। तो भारतीय वैज्ञानिकों में सबसे पहला जो नाम आता है आर्यभट्ट का है। इनका जन्म ईस्वी सन चार सौ छिहत्तर में कुसुमपुर बिहार में हुआ था। गणित में त्रिकोणमिति के आविष्कारक पाई के प्रथम प्रयोगकर्ता आर्यभट्ट ने ही सर्वप्रथम यह सिद्ध किया था कि पृथ्वी गोल है एवं अपनी धुरी पर घूमती है, सूर्य की परिक्रमा करती है। सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण चंद्रमा अथवा पृथ्वी की छाया के परिणाम हैं। वृत्त की परिधि और व्यास के अनुपात के रूप में गणितीय मान बाईस बटे सात निकालकर उसका प्रयोग भी किया। कालांतर में उसका नाम पाई दे दिया गया। चंद्रशेखर वेंकटरमन, इनका जन्म सात नवंबर सन अठारह सौ अट्ठासी में तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में हुआ था। भौतिक विज्ञान के भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले एशिया के प्रथम वैज्ञानिक विभिन्न पदार्थों द्वारा फैलाए गए प्रकाश के वर्णपट पर वर्णपट में नए रंग होते हैं जो मूल प्रकाश में नहीं होते। यह खोज भौतिकी में रमन प्रभाव से विख्यात है। चलिए तीसरे वैज्ञानिक की बात करते हैं जिस जिनका नाम है धन्वंतरी। ये आयुर्विज्ञान विषय के जन्मदाता थे। समुद्र मंथन के समय निकले चौदह रत्नों में से एक आयुर्वेद चिकित्सा द्वारा रोग निदान एवं उपचार के विशेषज्ञ। अगला जो नाम है श्रीनिवास रामानुजन आयंगर। तो श्रीनिवास रामानुजन आयंगर एक विश्वविख्यात गणित शास्त्री के नाते जाने जाते हैं। एक बार जब उन्हें कक्षा में अंक गणित पढ़ाया जा रहा था, जब शिक्षक उन्हें समझा रहे थे कि अगर तुम्हारे पास पाँच फल हैं और तुम उसे पाँच लोगों में बांटते हो तो उन सभी को एक एक फल ही मिलेगा। अगर दस फल हैं और दस लोगों में बांटना है तो भी हर एक को एक एक फल मिलेगा। गणित का नियम बताते हुए शिक्षक ने बताया, किसी भी संख्या को उससे भाग देने से परिणाम एक ही आता है। अचानक रामानुजम के मन में एक प्रश्न उठा कि अगर शून्य फल को शून्य लोगों में बांटा जाए तो प्रत्येक के हिस्से में कितना फल आएगा। शिक्षक इस प्रश्न से चौंक उठे। इससे यह अंदाज मिलता है कि रामानुजम का गणित में चिंतन कितनी ऊंचाई तक पहुँच चुका था। हाई स्कूल में रहते हुए रामानुजन ने त्रिकोणमिति का स्नातक स्तर का अध्ययन कर लिया था।
आयुर्वेद। आयुर्वेद का मुख्य सिद्धांत क्या है? तो आइए बात करते हैं आयुर्वेद की। आयुर्वेद का मुख्य सिद्धांत यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे है। इसके अनुसार जो कुछ बाहरी संसार में विद्यमान है वह शरीर में भी है। जैसे बाहरी संसार में उष्णता का घोतक सूर्य एवं शीतलता का घोतक चंद्रमा है, इन दोनों उष्णता व शीतलता को वहन करने वाली वायु है। ठीक इसी प्रकार शरीर की उष्णता के लिए पित्त तथा शीतलता के लिए कफ एवं इन दोनों पित्त व कफ के वहन के लिए वायु अर्थात वात विद्यमान है। आयुर्वेद में त्रिदोष किसे कहते हैं तथा इनके कार्य क्या हैं? वात, पित्त, कफ इन तीनों को त्रिदोष कहा गया है। ये तीनों दोष सम मात्रा में रहकर शरीर का धारण पोषण करते हैं तथा विषम मात्रा में हो जाने पर रोग उत्पन्न करते हैं। प्रश्न संख्या तीन, मानसिक गुण व दोष क्या है? सत्व को मानसिक गुण तथा रजस व तमस को मानसिक दोष कहा जाता है। ललाट पर चंदन लगाने से क्या लाभ है? शीतलता के कारण इसका तिलक लगाने से केंद्रीय नाड़ी तंत्र आज्ञा चक्र क्रियाशील होता है तथा मस्तिष्क और दृष्टि की क्रियाशीलता या क्रियाशक्ति बढ़ती है। बात करते हैं पवित्र एवं औषधीय वनस्पतियों की, तो पहला जो नाम है वह है नीम। नीम वृक्ष के फूल, फल, छाल, जड़ व पत्ती सभी भाग औषधि के रूप में प्रयुक्त होते हैं। नीम में रक्त शोधन का गुण विशेष रूप से पाया जाता है। पत्तों को उबालकर कृमिनाशक द्रव तैयार किया जाता है। हल्दी कंद के रूप में उगने वाला यह पौधा रस तथा चूर्ण के रूप में प्रयोग किया जाता है। पूजा के अवसरों पर इसका प्रयोग शुभ माना जाता है। यह जीवाणु प्रतिरोधक एंटीबायोटिक है। कुछ प्रश्नोत्तर यहाँ दिए गए हैं, इनको भी अच्छे से समझ लेते हैं। थुम्बा कहाँ है, यह क्यों प्रसिद्ध है? तो थुम्बा केरल प्रांत रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र के लिए प्रसिद्ध है। श्रीनिवास रामानुजन का नाम किस लिए प्रसिद्ध है? क्योंकि गणित के गणितज्ञ माने जाते हैं, इसलिए इनका नाम प्रसिद्ध है। डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन सी वी रमन को सन 1930 में किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ? भौतिक विज्ञान में रमन प्रभाव की खोज के कारण। वैकल्पिक ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो वैकल्पिक ऊर्जा का स्रोत सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा एवं पवन ऊर्जा है। वृक्ष की आयु कैसे ज्ञात की जाती है? वृक्ष की आयु बढ़ने से उसकी शाखाएं व तना मोटे हो जाते हैं। प्रतिवर्ष कैम्बियम तने में कोशिकाओं की एक परत की वृद्धि हो जाती है। प्रत्येक परत एक वृत्त बनाती है। इन वृत्तियों को गिनकर वृक्ष की आयु का पता लगाया जाता है। जिस वर्ष वर्षा अच्छी होती है, ये वृत्त अधिक मोटे हो जाते हैं। प्राचीन भारत के प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक कौन थे? तो उनका नाम था महर्षि कणाद। चलिए बात करते हैं प्रेरक प्रसंग की, जिसमें भारतीय वैज्ञानिक प्रोफेसर जगदीश चंद्र बसु के बारे में हम लोग कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं।
एक बार प्रोफेसर चंद्र जगदीश चंद्र बसु को अपने अनुसंधानों पर गहरा विश्वास था। उन्होंने यह सिद्ध करने के लिए कि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है, अपने इस प्रयोग को उन्होंने सार्वजनिक करने का निर्णय लिया। बड़ी संख्या में वैज्ञानिक व सामान्य जन उनका प्रयोग देखने के लिए आए। उन्होंने यह साबित करना था कि पेड़ पौधों को भी पीड़ा होती है और विष देने से वे भी मर जाते हैं। बसु ने पौधों में जहर का इंजेक्शन लगाया। अनुमान के अनुसार चंद क्षणों में उस पौधे का मुरझाना जाना था, पर पेड़ ज्यों का त्यों खड़ा रहा। कुछ लोग हंसने भी लगे, पर बसु विचलित नहीं हुए। उन्होंने तुरंत कहा कि अगर यह विष पौधे को नुकसान नहीं पहुंचा सकता तो यह मुझे भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, और अपने आप को उस विष का इंजेक्शन देने के लिए तैयार हो गए। तभी एक आदमी सामने आया और उसने अपनी शरारत स्वीकार की। उसने विष की जगह उसी रंग का पानी शीशी में भर दिया। जब बसु ने उस पौधे को असली विष का इंजेक्शन लगाया था तो पौधा शीघ्र ही मुरझा गया। इस प्रयोग द्वारा उन्होंने सिद्ध किया कि वनस्पति में भी जीवन होता है। बात करते हैं अंतरिक्ष विज्ञान की, जिसमें चंद्र विजय अभियान, जिसका नाम हम लोग अच्छी तरह जानते हैं, भारत ने 22 अक्टूबर 2008 को अपना पहला मानव रहित यान चंद्रयान या चंद्रमा की ओर भेजा, जिसका नाम चंद्रयान प्रथम रखा गया। इसने केवल तेईस दिनों में ही 14 नवंबर 2008 की रात्रि को आठ बज के इकतीस मिनट पर चंद्रमा की सतह पर तिरंगा ध्वज फहरा दिया। मंगल अभियान यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की एक महत्वाकांक्षा अंतरिक्ष परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत 5 नवंबर 2013 को दो बजकर अड़तीस मिनट पर मंगल ग्रह की परिक्रमा के लिए एक उपग्रह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C twenty five के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया। इसके साथ ही भारत भी अब उन देशों में शामिल हो गया है जिन्होंने मंगल पर अपने यान भेजे हैं। वैसे अब तक मंगल को जानने के लिए शुरू किए गए दो तिहाई अभियान अब असफल ही रहे हैं, परंतु 24 सितंबर 2014 को मंगल के कक्षा में पहुंचने के साथ ही भारत विश्व में अपने प्रथम प्रयास में ही सफल होने वाला पहला देश बन गया है। इसके अतिरिक्त यह मंगल पर भेजा गया सबसे सस्ता मिशन भी है। सामान्य ज्ञान, हमारे राष्ट्र नायक नायक ये दोनों ही आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं किए गए हैं। कोरोना को देखते हुए इन दोनों का पाठ का समायोजन नहीं हो पाया है, अतः आप लोग इन पर भी अपने विचार को जो है ज़रूर रखें और इन पर भी जानकारी अवश्य प्राप्त करें। आने वाले समय में इन दोनों चैप्टर या फिर इन दोनों पाठों की भी मैं जो है आप लोगों को सामग्री प्रस्तुत कराऊंगा। उम्मीद है आप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। उम्मीद करता हूं कोरोना काल के कारण उपरोक्त दोनों अध्यायों में से सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस या इक्कीस बाईस में कोई भी प्रश्न पूछा नहीं जाएगा, अतः इन्हें हटा दिया गया है। आप लोग परेशान होने की बिल्कुल ही आवश्यकता नहीं है। प्रश्न पत्र का जो स्वरूप है, ब्लूप्रिंट है, इसको भी देख लेते हैं। मातृभूमि भारत जो कि सोलह अंकों की है, वसुधैव कुटुंबकम सोलह अंकों से आएगा, संस्कारों की पावन परंपरा सोलह अंक और हमारा गौरवशाली इतिहास दस अंक का आएगा।
भारतीय विज्ञान की उज्जवल परंपरा बारह अंक, सामान्य ज्ञान और हमारे राष्ट्र नायक जो कि नहीं आ रहे हैं, इनके जो है जो इनके मार्क्स हैं या इनके जो अंक निर्धारित किए गए हैं वो किसी न किसी में एडजस्ट किए जाएंगे। योग सौ नंबर का है, आलोक जरूर याद रखें। आवश्यकता अनुसार स्व विवेक से दो अंक किसी भी इकाई में कम या अधिक किए जा सकते हैं। प्रश्न क्रमानुसार अंक विभाजन का स्वरूप जो दिया गया है बिल्कुल इसी तरह से होगा। प्रश्नों के प्रकार होंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, सही जोड़े बनाना है, सत्य असत्य अथवा संगत विसंगत निर्णय बनाना है, या कथन किसने का काव्यांश की पूर्ति कीजिए, सुभाषित का अर्थ बताइए, सुभाषित गीत का अंश कोई दो सुभाषित गीत के दो चरण, भावार्थ आधारित श्लोक कविता एक श्लोक काव्यांश पर दो दो अंक, एक शब्द में उत्तर दीजिए, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। प्रश्न ग्यारह कारण बताइए, प्रश्न बारह प्रसिद्धता लिखिए, तेरह प्रश्न में अंतर बताने के लिए आ सकता है, चौदह प्रश्न संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए और पंद्रहवें में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पंद्रह से बीस तक हो सकते हैं। सोलहवें प्रश्न में निबंधात्मक रूप आप लोगों से पूछा जा सकता है। आप लोगों ने वीडियो पूरी देखी, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।